आज इस विशेश सभामे उपस्तित कोटानगर के सभी सम्भाननिय नागरिक बंदो मैं आप सभी का बहुत आभारी हूँ कि आप यहाँ उपस्तित है और मुझे भारतिय संस्कृती सभिता तथा यूरोप की संस्कृती और सभिता के विशलेशन का आपके बीच में प्रस्तुत करने का मौका मिल रहा है मैं इस आयोजन में समलित सभी संस्थाओं का बहुत आभारी हूँ रोटरी परिवार की सभी संस्थाओं का आभार व्यक्त करता हूँ लॉइंस परवार की सभी संस्थाओं का आभार व्यक्त करता हूं कोटा जूनियर चेंबर परिवार की सभी संस्थाओं का आभारी हूं भारत विकास परिशद की सभी संस्थाओं का आभारी हूं जिनके संयुक्त प्रयासों से ये संभव हुआ है मैं पहले भी कही बार कोटा आ चुका हूँ और आप में से कई नागरिकों ने मेरे व्याख्यान को सुना होगा आज एक विशेश व्याख्यान के लिए आपके बीच में आया हूँ भारत देश की आज़ादी को साथवा वर्ष शुरू हो गया है हमारे देश में परमपरा और मानिता के अनुसार शष्टी पूर्थी हुआ करती है जब किसी परिवार वें किसी नागरिक की उम्बर साथ वर्ष हो जाती है तो उसकी सष्टी पूर्थी का कारिक्रम होता है मैं भी ऐसा ही मानता हूँ कि अपने देश की आजादी की शश्टी पूर्ती मना ही जाए लेकिन ये एक विशेश तरीके से वो विशेश तरीका क्या या विशेश बात क्या हमारा देश जिस आजादी के 60 साल में प्रवेश कर रहा है उस आजादी के वड़ा कारण था हमारी गुलामी उस गुलामी की कुछ माननेता हैं उनका विशेशन हम करें इस आजादी के 60 वेशाल में ऐसी दरश्टी से मैं आपसे कुछ संबाद करना चाहता हूँ हम सब जानते हैं कि काफी लंबे समय तक हम अंग्रेजों के गुलाम रहे अंग्रेजों के पहले काफी दिनों तक हम फ्रांसीसियों के पुर्टगालियों के गुलाम रहे और उसके पूर्व कुछ समय तक भारत के कई इलाकों में मुगल सामराज्य भी रहा इस गुलामी के दौर ने हमें हमारी संस्कृति और सब्विता से काफी कुछ दूर कर दिया एक बहुत बड़े भारत के इतिहासकार हैं जिनका नाम है श्री धरमपाल संयोग से वो मेरे गुरू भी है वो बार बार एक गहरी बात हम सभी को कहते हैं वो ये कहते हैं कि जिस देश की आजादी चली जाती है उस देश का सब कुछ चला जाता है जिस देश की स्वतंतरता चली जाती है उस देश का सब कुछ चला जाता है अगर हमारी आजादी चली गई तो हमारा बहुत कुछ चला गया ये हमें दिखाई देता है, दस्तावेजों में पढ़ाई देता है जिस देश की आज़ादी चली जाए, उसकी सब्विता, उसकी संस्कृती, उसकी परंपरा, उसकी माननिता उसका रहन सहन, उसका खाल पान, उसका जीवन जीने की शेली, उसका आचार विचार, ये सब चला जाता है गुलामी का सबसे बड़ा विशाप होता है, अपनी हर चीज़ से वन्चित हो जाना दुर्भागे से भारत दुनिया में अकेला ऐसा देश है, जिसकी गुलामी बहुत लंबे समय तक चली अलग-अलग समय पर अलग-अलग देश गुलाम हुए, लेकिन उनकी गुलामी लंबी नहीं रही कोई देश 50 वर्ष में आज़ाद हो गया, कोई 60-70 वर्ष में आज़ाद हो गया, ज्यादा से ज्यादा कोई 100 वर्षों में आज़ाद हो गया, लेकिन भारत अकेला ऐसा देश है, जिसको आज़ाद होने में सेक्ण वर्ष लगे अब गुलामी लंबी चली तो हमारी सब्विता और संस्कृती से हमारा वंचन भी बहुत लंबा चला भूल गए हम हमारी सब्विता और संस्कृती को और दुर्भा के दूसरा हमारा ये हुआ कि जिन देशों ने हमको गुलाम बनाया जिन जातियों ने हमको गुलाम बनाया उन जातियों की उन देशों की बहुत सारी अपसंस्कृती और असब भिता को हमने अपने जीवन में सुईकार कर लिया कई बार तो हम ये तय नहीं कर पाते हैं कि हम अपने जीवन में जो कर रहे हैं भारतिये है या अभारतिये है भारतिये है या विदेशी है वो करने लायक है या छोडने लायक है कई बार हम ये तैय नहीं कर पाते है कारण क्या है हमारे मन में और हमारे मस्तिश्क में इस पश्टता बहुत कम हो गई है अपने बारे में दूसरों के बारे गुलाम बनाया विदेशी सब्विता अगर हम उसको माने तो उसकी बहुत सारी बातों को हमने मन और मस्तिश्क को बिना उप्योग में लाए हुए चुपचाप स्वीकार कर लिया हमने कभी यूरोप की सब्विता और संस्कृती से आने वाले जो तत्तु थे जो विचार थे उनका कभी विशलेशन नहीं किया यूरोप से आई हुए जो शाशक लोग थे उन्होंने अपने बारे में जो कुछ कह दिया हमने उसी को अंतिम सत्यमान लिया जैसे सभी अंग्रेज हिंदुस्तान में आकर ये कहा करते थे कि भगवान ने हमको भारत पर सामराज इस्थाफित करने के लिए ही पैदा किया है तो हमने मान लिया कि शायद ऐसा ही होगा कभी-कभी वो कहा करते थे कि हमारी जो सब्विता है अंग्रेजी सब्विता या अंग्रेजी संस्कृती वो भारतिय सब्विता और संस्कृती से बहुत उची है हमने वो भी मान लिया कई बार वो हमको कहा करते थे कि जो उनकी तकनीकी है और उनका जो विग्यान है वो भी भारत की तुल्ना में बहुत मुचा है हमने उसे भी मान लिया कई बार वो कहते थे कि हमारी जो माननिताएं हैं जो परंपराएं हैं वो सभी वैग्यानिक हैं और भारत की जो माननिताएं और परंपराएं हैं वो सब अंदविश्वास हैं, वो भी हमने मांग लिया, और ये मानने के चक्कर में हम बहुत डूपते चले गए, मुझे एक पुरानी कहानी याद आती है, जिसको इस समय मुझे कहने में बहुत अच्छा लगेगा, हमारे भारत देश में एक महान बेग्यानिक हुए, श्री जगदीश चंद्रबोस, आप जानते हैं कि सारी दुनिया ने उनकी विद्धता को माना, और उनको दुनिया का सबसे प्रतिष्थित पुरुषकार, नोबल पुरुषकार मिला, श्री जगदीश चंद्रबोस ने अपनी जो कुछ भी किया जीवन में, उसके बारे में समय स तकनीकी का विद्ध्यारती रहा, प्रोफिसर बोस का एक लेक जो बाद में उनकी आत्मकथा जैसा बन गया, बहुत चर्चित है पूरी दुनिया में, उसके शुरू के दो-तीन वाके में आपको सुनाना चाहता हूँ, आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले वैग्या वैग्यानिक वो थे, जिनोंने ये सिद्ध किया कि पौधों में जान होती है, पेड़ पौधे भी सांस लेते हैं, उनको भी सुक दुक का अनुभव होता है, उनको भी प्रेम दया और करुणा का अनुभव होता है, जैसे मनुष्य को होता है, वैसे ही पौधों को होता है, ये सत्यापित करने वाले सिद्ध करने वाले वो पहले वैग्यानिक बने भारत में यूँ तो हजारों साल से ये कहा जाता रहा है कि पौधों का जो जीवन है वो मनुश्यों के जैसा ही है जैसे हम किसी बच्चे को बड़ा करते हैं वैसे ही कोई व्रक्ष भी बड़ा होता है जिस तरह से बच्चा सुक दूख प्रेम करोना दया का नुभव करता है वैसे ही व्रक्ष करता है ये हमारे देश में हजारों वर्ष पहले एक बड़ा शास्त्र लिखा गया व्रक्ष आयुरुवेद उसमें कहा गया वरक्षायर उवेद में जिनोंने ये कहा वो एक बड़े महान रिशी थे उनका नाम था भरत द्वाज भरत द्वाज रिशी का नाम हम सब जानते हैं उन्होंने सबसे पहले ये कहा भारत में कि पेड़ पौधों का जीवन वैसा ही होता है जैसे मनुश्यों का होता है और रिशी भारत द्वाज का जो समय है वो आज से लगब साड़े तीन से चार हजार साल पहले का है तो ये जो महान रिशी पहले बोल गए उसको श्री जदीश चंद्रबोस ने आधुनिक विज्ञानकों और तरकों पर सिद्ध कर दिया और इसलिए उनको नोबल पुरुषकार मिला उन्होंने जो लेख लिखा है उसके कुछ वाक्य हैं जो आप कभी मत भूलना वो ये कहते हैं कि जब मैं ये प्रयोग कर रहा था कि पौदों में जान होती है पौदे सांस लेते हैं उनको दया प्रेम करुणा का नुभब होता है तो मैंने एक प्रयोग किया और वो प्रयोग ये था कि उन्होंने अपने घर में कुछ पौदे लगाए और उनके दो हिस्से कर दिये एक हिस्से में कुछ पौधे दूसरे हिस्से में कुछ पौधे प्रोफेसर बोस लिखते है कि मैं रोज सवेरे उठता था और एक हिस्से के पौधों के सामने जाके भरपूर गालियां देता था गालियां कैसी देता था तुम निकम में हो, तुम नकारा हो, तुम नालाइक हो, तुम से कुछ हो नहीं सकता, तुम बहुत कुरूप हो, तुमारी त्वचा का रंग खराब है, तुम में कोई गुण नहीं है, दुरगुण ही दुरगुण भरे हुए है, सारी गालियां उनको वो देते थे, थोड़ी सारे गुणों का मैं मेरे जीवन में कोशुश कर रहा हूँ आचरन करने का तो दूसरे हिस्से के पौधों के सामने वो कुछ अच्छी अच्छी बाते करते थे परिनाम क्या हुआ खुद प्रोफिसर बोस कहते हैं कि थोड़े दिन के बाद उन्होंने देखना शुरू किया कि जिन पौधों को वो गालिया देते थे वो मुरजाते चले गए खतम होते चले गए और थोड़े दिन के बाद पूरे सूख गए और जिन पौधों को उन्होंने बखान किया था उनके गुडों का, सद गुडों का और अच्छा बोला था वो पौधे हरे भरे रहे और बहुत तेजी से उनका विकास हुआ प्रोफिसर बोस ने ये समझाया कि अगर पौधों के सामने हम उनके अवगुडों की चर्चा करें और हर समय उनको मिकम्मा, नलाइक और बेकार सिद्ध करें तो वो भी मुर्जा जाते हैं मैंने प्रोफिसर बोस की इस बात को आज के व्याख्यान का आधार बनाया है, अंग्रे जो ने 200-200 साल हमारे साथ यही किया, तुम नलाइक हो मिकम्मे हो, नकारा हो तुमारी त्वचा काली है तुमारे गुण खराब है तुमको सब्विता नहीं आती तुमको संस्कृती नहीं आती हम गोरे हैं, बहुत अच्छे हैं सब्विता हमारे पास है संस्कृती हमारे पास है सद्गुण हमारे पास है हम भगवान के दूत है बगवान में सीधे हमको भारत पर राज इस्थापित करने के लिए भेजा है ये वो हमको ढ़ाईसो साल कहते रहे जो प्रफिसर बोस के पौधे कुछ महिने ही गालियां सुनने के बाद मुर्ज़ा गए तो भारत वासी तो ढ़ाईसो साल ये गालियां सुनते रहे उनका क्या हुआ होगा जरा कलपना करीगा क्या हुआ होगा वो तो बिलकुल आत्म हिंता की स्थती में आ गए उन्होंने तो ये मानना ही बंद कर दिया कि हमारे देश में कुछ अच्छा भी है हमारी सब्विता में संस्कृती में कुछ बहतर भी है हमारे पास कुछ सदगुन भी है ये मानना ही हमने बन कर दिया और ये गिरावट और आत्मी हिंता इतनी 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 नीचे गिर गई कि हमारे देश का जो शाशक वर्ग है उसके अंदर कूट कूट कर भर गई और समय समय पर हमारे देश के साशक वर्ग बार बार हमको यह याद दिलाया कि देखो अंग्रेज बहुत अच्छे थे जो हमको सिक्षा दे गए अंग्रेज बहुत अच्छे थे जो हमको टेक्नॉलजी दे गए अंग्रेज बहुत अच्छे थे जो हमको विग्यान सिखा गए अंग्रेज बहुत अच्छे थे जो हमको सभिता सिखा गए और ये साशा कुवर्ग हमारा पिछले उन सक साल से यही गा रहा है अब वो ये कहते हैं कि चुके अंग्रेज बहुत अच्छे थे सभिता अच्छी थी, संस्कृती अच्छी थी तो उनके यहां से जो कुछ भी आएगा वो सब अच्छा होगा तो हमने क्या किया आज़ादी के बाद अंग्रेजी नियाए पद्धती को अपना बना लिया आज़ादी के बाद अंग्रेजी विग्यान और तक्नीकी को अपना बना लिया आजादी के बाद अंग्रेजी माननेताओं को अपना बना लिया आजादी के बाद अंग्रेजी भाशा को अपनी मात्र भाशा जैसा बना लिया आजादी के बाद अंग्रेजों का खानपान हमने अपना लिया आजादी के बाद उनका पहनावा उनकी भूशा हमने ओड ले आजादी के बाद ऐसी कोई चीज बची नहीं हमारे पास जिसको हम कहें कि ये अपना है अब मुश्किल क्या हुई कि हमने ये बिना सोचे समझे हमारे शाशक वर्ग के कहने पर अपना तो लिया लेकिन अंदर से जो हमारा दिल है जो हमारी आत्मा है उसकी जड़े कहीं थोड़ी बहुत भारतिय संसकार में डूबी हुई है तो हमारी खिचड़ी बन गई और उस खिचड़ी में रोज रोज जीवन में मैं देखता हूँ ना तो हम भारतिय रह पाए ना पूरी तरह से अंग्रेज बन पाए बहुत अच्छा होता कि हम सब पूरी तरह से अंग्रेज बन जाते तो शायद इस देश का कुछ भला तो होई जाता या बहुत अच्छा होता हम पूरी तरह से भारतिय हो जाते तो और भी भला होता अब हम ना अंग्रेज हैं, ना भारतिय हैं, हमारी खिचुड़ी हो गई है, हमारा कचुमर बन गया है, हमारा सलाथ बन गया है, या mixed vegetable हो गया है, या mixed fruit हो गया है, जो कुछ आप कहें, ये हमारे जीवन में आया मैंने पिछले कुछ दस बारे साल लगाए अपने जीवन के, इन बातों को खोजने के लिए, कि आखिर अंग्रेजों ने ये जो कहा अपनी सब्विता और संस्कृती के बारे में, इसका सत्य पता कोई, मेरे जो गुरू है शरी धरमपाल जी, उन्होंने बहुत मुझे प्रेर करना, एक शब्द होता है क्रॉस वेरिफिकेशन करना, सब तरफ से जाच परक करना, जब तुम्हें वो सबते हर जगे दिखाई दे, तब सुईकार करना के वो अच्छा है, तो मैंने धरमपाल जी को कहा कि अंग्रेजों ने, फ्रांसीसीों ने, पुर्टगालीों ने, और मुगलों ने आकर भारत में अपनी सब्विता और संस्कृती की जितनी बखान की है, और हमारे इतिहास की किताबों में जितने उस पर पन्ने लिखे गए हैं, उन पन्नों को साथ में रख लिया जाए, और अंग्रेजों के सब्विता और संस्कृती को जानने वाले उनके ज जूट है जब मैंने ये करना शुरू किया तो धीरे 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 मुझे हजारों दस्तावेच मिल गए जो अंग्रेजों के लिखे हुए उनके महान दार्शिनिकों के लिखे हुए यूरोप के महान लोगों के लिखे हुए है मैं आज का जो व्याक्यान आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ ये मेरे 15 साल के रिसर्च का निचोड़ है 15 साल के शोध का निचोड़ पिछले 15 साल मैंने यूरोप के उन सभी फिलोसोफर्स को पढ़ा है जो बहुत उचे माने जाते हैं जैसे प्लैटो, अरिस्टोटल, लेबिनिज, देकारते ये सब बहुत उचे दार्शनिक माने जाते हैं और प्लैटो के बारे में तो यूरोप में जो कहा जाता है न एक वाक्य में मैं आपको समझाता हूँ यूरोप के सारे देश एक साथ plateau के बारे में एक बात कहते है the whole of the European civilization is a footnote of plateau the whole of the European civilization is a footnote of plateau माने यूरोप की पूरी की पूरी सब्विता plateau की बड़ी-बड़ी पुस्तकों के लिखे गए footnote के बराबर है अर्थात plateau यूरोप की सब्विता में सबसे उंचा है जैसे हम हमारे भारत की सब्विता में किसी को बहुत उंचा माने उधारन के लिए वालमी गोस्वामी तुलसी रास महाकवी काली रास आदी आदी ऐसे बहुत सारे नाम हम ले सकते हैं हम मानते हैं कि हमारी सब्विता में ये सब बहुत उंचे हैं लیکिन यूरोग मानता है कि प्लेटो उनकी सब्धिता में सबसे उचाए प्लेटो ने अपनी जिन्दगी में बहुत सारी किताओे लिखी है उन में से दो किताओें सारी दुनिया में चर्चित है एक किताओ का नाम है दर रिपबलिक और दूसरी किताब का नाम है लॉस ल-A-W-S लॉस लॉस का सीधा सा मतलब होता है कानून लॉस उसकी सबसे चर्चित किताब है पूरी दुनिया में और उसके बाद दूसरा नमबर आता है दर रिपबलिक का इन दोनों किताबों को मैंने बार बार पढ़ाई ये समझने के लिए कि तो प्लेटो के फुटनोट तो उसी के लिखी हुई किताबों में मिलेंगे तो क्या फुटनोट है जरा निकाल लो उनको और उनको विशलेशित करके देखो कि उनकी सब्भिता कहां खड़ी है फिर अपने साथ उसका अंतर ढूणने की कोशिश करो कि हम अपनी सब्भिता में कहां खड़े इस द्रश्टी से मैंने उसको बहुत अभ्यास किया प्लेटो की लिखी हुई कुछ ओरीजनल राइटिंग्स आज भी यूरोप की कुछ अलग-अलग लाइब्रेरीज में रखी हुई है पुस्तकालियों में रखी हुई है वो भी इकठा किया प्लेटो का एक बहुत परम्शिश्य था अरस्तू जिसको हम सब अरिस्टॉटल कहते हैं अरिस्टॉटल ने यूरोपियन सब्विता और संस्कृति पर जो कुछ लिखा है वो एकठा किया वो भी पढ़ा फिर जो आधुनिक यूरोपियन फिलोसफर्स माने जाते हैं रूसो आज का सबसे बड़ा फिलोसफर यूरोप में है रूसो रूसो को बार बार पढ़ा लेबिनिज को पढ़ा दिकारते को पढ़ा और उनके बीसियों फिलोसफर्स जिनकी लिस्ट है उनके बारे में पढ़ा उनकी लिखी हुई किताबों में से कुछ नोट्स निकाले उनके द्वारा लिखे गए जो मूल दस्तावेज हैं उनको देखा उनको पढ़ा फिर यूरोप के इतिहासकारों को भी पढ़ा एक सबसे बड़ा यूरोपियन इतिहासकार है आरनॉल्ड टाइन भी उसने यूरोप के इतिहास पर सबसे ज़्यादा लिखा है उसके दस्तावेज इकटे किये फिर एक जेमस मिल हुआ है दूसरा बड़ा यूरोपिया नितिहासकार उसके दस्तावेज इकटे किये उनको भी देखा पड़ा कुल मिलाकर लगबग पचास हजार दस्तावेज जब मैंने देखे पड़े सुना, सीखा, समझा लगबग पंद्रे साल में तब मुझे समझ में आया कि ये यूरोपिया सब्विता क्या है इनकी संस्कृति क्या है मैं आपको मेरे अनुभव से एक छोटी सी बात बताता हूँ किसी भी देश की सब्विता और संस्कृति को अगर समझना हो ठीक से तो उनकी प्राइवेट लाइफ को देखना चाहिए उनका निजी जीवन देखना चाहिए निजी जीवन से मतलब उनका परिवार कैसा है परिवार में बच्चों की क्या इस्तिती है पत्नी पती के बीच रिष्टे कैसे है भाई बहन के बीच रिष्टे कैसे है परिवारों के जो रिष्टेदार है उनके आपस के संबंद क्या है परिवारों में संपत्ती है तो उसका बटवारा कैसा होता है अलिकार क्या है करतब भी क्या है क्यों देखना चाहिए क्योंकि यूरोप के सभी फिलोसफर्स और हिस्टोरियन्स ये कहते है कि किसी भी व्यक्ति और समाज की जो निजी जिन्दगी होती है उसी मैंसे सारजनिक जिन्दगी शुरू होती है जो व्यक्ति अपनी प्राइवेट लाइफ में होता है वही पॉब्लिक में होता है अपनी निजी जिन्दगी में वो जिस तरह का व्यवहार करेगा अपनी सारजनिक जिन्दगी में उसी तरह का लोकाचार बनेगा जैसे आपको सुनकर बहुत हसी आएगी लेकिन ये गंभीर बात पूरे यूरोप में कही जाती है कि यूरोप में ये जो डेमोक्रेसी है ना प्रजातंत ये चौदवी शताब्दी में आया उसके पहले यूरोप में डेमोक्रेसी नहीं है प्रजातंतर नहीं है प्रजातंत्रुन के हाँ लगबग 600 साल पहले आया ये जो डेमोक्रेसी है इसको जब लाया गया तो इसके बारे में सबसे ज़्यादा कितागा लिखी गई है यूरोक में और वो ये बताती है कि डेमोक्रेसी निकला कहां से तो वो कहते हैं डाइनिंग टेबल से और यहां पर अगर कोई political science का student होगा तो उसको ये पढ़ाया जाता है भारत इस पर सवाल पूछे जाते हैं 100 नंबर का प्रशन पत्र आता है उसमें 20 नंबर का सवाल होता है कि यूरोप का प्रजातंत्र कहां से निकला विस्तार से वरणन करिये इस नंबर का सवाल है बिये और एमेल तो उसका उत्तर ये है कि यूरोप का प्रजातंत्र डाइनिंग टेबल से निकला खाने की मेच से प्रजातंत्र की शुरुवात होई है ये सारे philosophers और historians इसको मानते हैं अब खाने की मेच तो निजी जीवन का हिस्सा है प्राइवेट लाइफ का हिस्सा है लेकिन डेमोक्रेसी पप्लिक लाइफ का हिस्सा है तो निजी जीवन में जो आप डाइनिंग टेबल पर करते हैं वो सारजवनिक जीवन में करने लगें तो उसी को parliamentary democracy कहते हैं दुर्भागे से हमने इसी parliamentary democracy को दिना सोचे समझे स्वीकार किया गांदी जी इसके बहुत खिलाफ थे लेकिन गांदी जी को मानने वालों ने गांदी जी की बात मानी नहीं गांदी जी कहते थे कि अंग्रेजियों को विदा किया है तो इनकी अंग्रेजियत को भी विदा कर दो साथ में इस अंग्रेजियत से हमें कोई लाब नहीं होने वाला हमने अंग्रेजियों को विदा कर दिया लेकिन उनकी अंग्रेजियत को समाल के रख लिया और उसमें सबसे बड़ी अंग्रेजियत है parliamentary democracy इसको समझने में मुझे दो-तीन साल लगे और आप बिलकुल साफ चित्र मुझे दिखाई देता है मेरे व्याख्यान के बीच में ये आएगा तो आपको समझ में आएगा कि ये संसदिय लोकतंत्र बना कैसे है और आगे बढ़ा कैसे है मैं शुरू करता हूँ यूरोप के निजी जीवन से जिसको आप एक बार जहांक लें तो उनका सारजनिक जीवन आपको समझ में आए यूरोप के निजी जीवन मैं शुरू करूँ उसके पहले यूरोप की थोड़ा भगलिक परिस्तिती के बारे मैं मिनट आपको बता दू वैसे तो आप में से कई लोगों ने यूरोप का प्रवास किया होगा उसकी भोगलिक परिस्थिती का अंदाजा आपको होगा लेकिन एक बार आपको फिर से याद आ जाए इस द्रश्शी से दो तीन मिनट में कुछ कहता हूँ यूरोप दुनिया का एक ऐसा खंड है जहां साल में नौ महिने सूर्य नहीं निकलता ये उनकी भोगलिक इस्थिती है साल में तीन सो पैसक दिन होते हैं और लगबग तीन सो दिन उनको सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता यूरोप दुनिया का एक ऐसा खंड है जहां पर नियूनतम तापमान माइनस 40 दिगरी सेंटिग्रेट होता है नियूनतम तापमान और अधिक्तम तापमान प्लस 20, 22, 23 दिगरी सेंटिग्रेट होता है तो टेम्परेचर का जो वेरियेशन है तापमान का जो अंतर है रिनात्मक 40 से धनात्मक 20 तक बने 60 डिगरी का अंतर है इसका मतलब क्या है अगर रिनात्मक 40 डिगरी तापमान होगा तो वहां वातावरण में बरफ ही बरफ गिरेगी क्योंकि आप जानते हैं कि जब चार डिगरी के नीचे तापमान जाना शुरू होता है तो पानी बरफ बनना शुरू होता है जीलों में नदियों में तालाबों में सब जगे पानी बरफ हो जाता है कभी कभी आपने सुना होगा चुरू का तापमान शुन्न डिग्री आ जाता है राजिस्तान में तो आसपास की सब नदियां जम जाती है बरफ ही बरफ अगर शुन्न डिग्री तापमान में चुरू और आसपास के तालावों में बरफ जम जाती है तो रिनात्मक 40 डिगरी में यूरोप में क्या होता होगा अकल पना करो पानी की एक बूर भी कहीं नहीं होती है सारा पानी बरफ के रूप में जमा रहता है नलों में भी पानी नहीं आता है पानी की जगे बरफ ही बरफ रहती है सड़कों पर बरफ गिरती है मैदानों में बरफ गिरती है और बरफ ऐसे गिरती है जैसे हमारे यार रिम जिम बारिश होती है ऐसे ही बरफ गिरती है रात रात भर बरफ गिरती है दिन दिन भर बरफ गिरती है कभी कभी दस दिन लगातार बरफ गिरती है पंदरे दिन लगातार बरफ गिरती है बरफ गिरते गिरते दस फिट उची हो जाती है तो वहां की सरकारों के पास एक ही सबसे बड़ा काम है कि बड़े-बड़े बुल्डोजर लाना और उस बरफ को तोड़कर सड़कों को साफ कराना ये उनका सबसे बड़ा काम यूरोप में जो परिवार होते हैं उनमें जो घर बनाए जाते हैं सामनी रूप से सभी घरों में दो दर्वाजे लगाए जाते हैं एक दर्वाजा तो सड़क पे खुलता है दूसरा च्छत पे खुलता है ये च्छत वाला दर्वाजा तब इस्तेमाल किया जाता है जब सड़क पर 10 फिट बरफ जम जाती है तो च्छत की मुचाई के बराबर बरफ आ जाती है तो च्छत से कूद के सड़क पर जाते हैं और चलते हुए अपने काम पर चले जाते है कई बार यूरोप में ये नजारा होता है कि बरफ के नीचे गाड़ियां दब जाती है बरफ के नीचे सब कुछ दब जाता है मैदानों में, खेतों में, खलियानों में, हर जगे बरफ ही बरफ, बरफ ही बरफ जब इतनी बरफ उनके यहां नौ महीने रहती है तो कुछ असर तो करेगी आप जानते हैं बरफ ठंडी होती है आदमी को भी ठंडा बना देते बरफ कठोर होती है आदमी को भी कठोर बना देते बरफ में दया प्रेम करुणा नहीं होता आदमी भी दया प्रेम करुणा से रहित हो जाता है क्योंकि बरफ का जो गुर्ड धर्म है वो आप में आना स्वाभविक है क्योंकि आप साल के हर नौ महीने उस बरफ के साथ रहते है और ये आज से नहीं है यूरोप में हजारों साल से चल रहा है अब हजारों साल से बरफ के बीच में रहते हुए लोग वैसे ही हो गए जैसी बरफ है आगे अगर आप कल्पना करें कि साल के नौ महीने खेत खलियानों में बरफ जमी हुई है तो वहां घास का तिनका भी नहीं उग सकता क्योंकि घास को भी उगने के लिए सूर के रोशनी की और गर्मी की जरूरत होती है सूर की गर्मी ना मिले तो बीच भी अंकुरन नहीं होता कितना भी अच्छे से अच्छा बीच डालो और आप जड़ा दूसरी कल्पना करें कि जब बरफ सेकुनों सेकुनों साल से हजारों साल से जमती आ रही है तो मिट्टी कैसी होगी पत्थर जैसी क्योंकि जैसी बरफ होगी कठोर, कड़क वैसी मिट्टी होगी तो मिट्टी वहां की एकदम कठोर है पत्थर जैसी और जिस देशों में जिन देशों में साल में नो महीने सूरी का प्रकाश नहीं मिलता उन देशों में प्रकरती की वाश्पी करण की क्रिया नहीं होती आप जानते हैं सूरी हमारे जीवन का केंद्र है और वो जीवन का केंद्र सरल भाशा में ऐसा कि सूरी का प्रकाश जब जमीन पर गिरता है तो जमीन का बहुत बड़ा हिस्सा जो महा सागर है पानी से डूबा हुआ है उस पर सूरी के प्रकाश की किरने पानी को वाशपी करण में मदद करती है और यही पानी वाशपी करत होकर उपर आस्मान में जब जाता है तो संगनित होकर बादल में बदल जाता है और यह बाद तो साल में तीन महिने होती है लेकिन इस तीन महिने की बारिश को करने के लिए नौ महिने की प्रक्रिया चलती है बच्चे का जनम तो एक ही दिन में कुछ सेकंड में हो जाता है लेकिन उसको गर्व में बढ़ा करने की प्रकरिया पूरे नौ महीने चलती है ऐसे ही प्रकरती तो अब नौ महीने की वाश्पी करण की प्रकरिया चलेगी तो बारिश होगी बारिश होगी तो पीने का पानी हमको मिलेगा पेड़ पौधों को मिलेगा और अगर वाश्पी करण की क्रिया ही नहीं होगी तो बारिश कहां से होगी बारिश नहीं होगी तो ना आपको पीने को मिलेगा पानी ना पेड़ पौधों को मिलेगा और पेड़ पौधों को पानी नहीं मिलेगा तो उनकी बढ़त नहीं होगी इसलिए यूरोप में खेती नहीं होती अच्छी क्योंकि अच्छी खेती के लिए तीन चीज़ें आवश्यक है एक तो सूरी का प्रकाश दूसरा शुद्ध पानी और तीसरी मिट्टी में नमी और मिट्टी की कोमलता यूरोप में ये तीनों ही चीज़ नहीं है तो उनके यहां खेती कभी भी अच्छी नहीं होती आज भी नहीं होती और वहां के नागरे जब खेत में हल चलाते हैं न वैसे तो अच्छी खेती हैं नहीं लेकिन जो भी थोड़ी बहुत तीन महीने खेती होती है तो हल चलाना पड़ता है तो कल्पनागरों कि मिट्टी एकदम पत्थर जैसी है उसको तोडने के लिए बेलों की मदद से हल नहीं चल सकता या जान्वरों की मदद से हल नहीं चल सकता इसलिए उनको जھक मारके ट्रेक्टर बनाना पड़ा और ट्रेक्टर भी पहले उन्होंने दो-चार होस्पावर का बनाया वो काम नहीं आया दस होस्पावर का बनाया वो भी काम नहीं आया अब यूरोप में सामा निरूप से सौ-सो होस्पावर के ट्रेक्टर होते है सौ होस्पावर का ट्रेक्टर वो चलाए तम मिट्टी थोड़ी सी तूटती है नहीं तो वो उलट पलट भी नहीं होती तो कठोर मिट्टी है शुद्ध पानी नहीं है मिट्टी में नमी नहीं है मिट्टी कोमल नहीं है मुलायम नहीं है जमीन में नो महिने बरफ डली रहती है अंकुरन बीच का होता नहीं है पेड़ बड़े होते नहीं है वरक्ष बनते नहीं है इसलिए जंगल नहीं होते और जहां कहीं थोड़े बहुत जंगल हो जाए जो बरफ में पैदा होने वाले पौधे कुछ अगर हो भी जाए तो उन जंगलों की मिट्टी के नीचे कोई खनिज नहीं होता क्योंकि खनिजों को बनने के लिए भी सूरिका प्रकाश लगता आप जानते हैं जितने भी खनिज है जो जमीन की मिट्टी के नीचे से निकलते हैं वो सम्मिट्टी के ही रूप है बहुत दिनों तक मिट्टी पड़ी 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 पड सारा विग्यान ये कहता है कि जिस देश में सूरी प्रकाश जादा होगा वहां की मिट्टी नरम होगी कोमल होगी तो उसमें से अंकुरन जल्दी होगा तो फसल अच्छी मिलेगी उत्पादन अच्छा मिलेगा और जिस देश में मिट्टी अच्छी है वहां पेड़ पौधो के पौधे को मिलेगा तो अंग्रेजी मैं अगर कहूं तो बायो डाइवर्सिटी रिच होगे तो हमारी जो भौगलिक इस्थिती है वो रिच बायो डाइवर्सिटी की है दुनिया में जितने किसम के पेड़ पौधे मिलते हैं लगबग सभी हिंदुस्तान में सब अगर आपको बरफ बाले पेड़ पौधे देखने हो तो जम्मू काश्मीर चले जाईए रेगिस्तानी पेड़ पौधे देखने हो तो जैसलमेर चले जाईए समसीतोष्न जलवाईों के पेड़ पौधे देखने हो तो हारोती में घूमाईए और समसीतोष्ण जलवाईों के पेड़ पौधे देखने हो मध्यप्रदेश चले जाईए 36 गड़ चले जाईए जारखंड चले जाईए और बिलकुल आपको पहाड़ी पेड़ पौधे देखने हो तो आप आसाम, नागलेंग, मिजोरं, मनीपूर चले जाईए ज़ियन कर रहा तो भारत के बारे में एक बड़ा अंतर पता चला जो आप सम्हमेशा याद रखिए यूरोप में सिर्फ दो ही जलवाईू होती है दो ही मौसम है एक ठंड और एक भयंकर ठंड तीसरी कोई जलवाईू नहीं होती है एक ठंड होती है और एक भयंकर ठंड होती है ठंड होती है माने है जब तापमान शूनी डिगरी के आसपास है और भयंकर ठंड जब शूनी के नीचे जाने लगता है तीसरा कोई मौसम नहीं है भारत में आप जानते हैं सोले तरह की जलवाईू है और सोले तरह के मौसम है अंग्रे जी में एक शम्द आजकल बहुत इस्तेमाल किया जा रहा है क्लाइमेट जोन्स दुनिया में अभी तक गिले हुए कुल क्लाइमेट जोन्स सोले हैं और भारत में सब के सब मौझूद है संपूर भारत का प्रवास कर लीजे तो आपको सोले क्लाइमेट जोन्स दिखाई दे जाएंगे अगर आपको स्विट्जर लेंड डेजमार्क नौर्वे का क्लाइमेट जोन्स देखना हो तो आप चले जाएए जम्मू काश्मीर हिमाचल प्रदेश उत्तरंचल आपको दिख जाएगा अगर अफरीका के सहारा रेगिस्तान का क्लाइमेट जोन्स देखना हो तो चले आए राजिस्तान वो आपको देख जाएगा अगर आपको आस्टेलिया न्यूजिलेंड वाला देखना हो वो हिंदुस्तान के नौर्थ हिस्ट में दिखाई दे जाएगा अगर आपको मत्यपूर्व देशों का सौधी अरब, बहरीन, कुवेत, ओमान, संयुक्तरव, अमिरात का देखना हो तो वो इसी देश में आपको देख जाएगा मने सोले क्लाइमेट जोन देखने के लिए बाहरत के बाहर जानी की जरूरत नहीं है सब यहाँ है सारी दुनिया में भारत की प्रशंसा हो रही है उसमें एक बहुत बड़ा जो आधार है कि भारत में सभी तरह का मौसम है और भारत में अगर हम देखें तो राजिस्थान में सभी तरह का मौसम है ठंग के दिनों में चुरू देख लो गर्मी के दिनों में जैसलमेर देख लो और कभी-कभी तो कोटा भी दिखा देता है पचास डिग्री के आसपास पहुँच जाता है सहारा रेगिस्तान का ताप्मान यहां अनुमब आप कर सकते हैं सब का सब मौसम यहां है यह कोई भगवान की विशेष करपा है वरना यूरोप के देश इसके लिए तरसते हैं मैंने यूरोप में देखा कि 9 महीने तो सूरे निकलता नहीं जो गल्दी से किसी दिन सूरे निकल आया तो वो सब पागल हो जाते हैं और इतने पागल हो जाते हैं कि कपड़े उतार के फेक देते हैं और नंग धरंग खड़े हो जाते हैं सूरज की धूप लेने के लिए और चिलाते हैं गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग अच्छी सुबह, अच्छी सुबह, अच्छी सुबह क्योंकि सूरे दिख गया भारत में तो Every morning is good morning आप बताईए कौन सा दिन है जो आपको सूरे नहीं दिखाई देता साल में तीन सो फैसेट में चार पाच दिन ऐसे आएंगे जो शायद सूरे दिखाई न दे लेकिन पूरे दिन वो भी नहीं दो चार गंटे नहीं दिखेगा तो फिर एक गंटे दिख जाएगा और दो चार गंटे नहीं तो फिर एक गंटे दिख जाएगा Every morning is good morning तो हम एक दूसरे को good morning क्यों बोले उनकी तो मजबूरी है कि उनको कोई अच्छी सुवे मिलती नहीं देखने को तो वो एक दूसरे को विश करते हैं कि good morning लेकिन हमें तो हर सुवे इतनी अच्छी है कि सूरी की पहली किरण हमारे ही देश में पढ़ती है सारी दुनिया इस बात को जानती है कि सूरी की पहली किरण भारत में ही पढ़ती है और ये भी है सूरी की आखरी किरण भी भारत में पढ़ती है तो जिस देश में सूरी इतना महरवान हो और सूरी के चारो तरफ सारे देवी देवताएं क्रपावान हो वो देश तो कोई विशेश ही होता है इसलिए भारत देश में जनम लेना बड़े पुन्य का काम माना जाता है बड़े भाग का काम माना है हमारे यहां किसी महान व्यक्ति ने कहा बड़े भाग मानुस्तन पावा आपके बड़े भागे हैं जो मनुष्य जीवन मिला और उससे भी बहाँ भागे है कि भारत में जनम मिला जहां देवताबी तरस्ते हैं जनम लेने के लिए तो मनश के रूप में ही आना पड़ता है शायद यही कारण होगा साल के 365 दिन सूरे साल के 9 महिने प्रकरती चक्र का चलना पानी का वाश्पी करण होना वाश्पी करण का संगनन होना संगनन से बारिश होना समय से बारिश होना हर मौसम समय से आना हमें मालूम है कि यह महिने के बाद यह आ जाएगा यह महिने के बाद यह आ जाएगा इतनी हमारे जीवन में मौसम की निश्चिंतता है जो दुनिया के किसी देश में अमरिका और यूरोप के नागरिकों से बहुत बार संबाद करते हुए मुझे जो बार बार सुनने को मिला है वो पता ही क्या है वो कहते हैं यूरोप और अमेरिका में तीन डबलू अनिश्चित है जिन पर कभी भरोसा नहीं होता एक तो है वैदर कभी भरोसा नहीं क्योंकि निश्चित ही नहीं है दूसरा है वाइफ कुछ पक्का नहीं है सबेरे आई है शाम को चली जाएगी सबेरे शादी हुई है शाम को तलाख हो जाएगा यूरोप में ऐसे बहुत नागरिकों को मैं जानता हूँ जिनकी 25 शादियां हुई 30 शादियां हुई 35 शादियां हुई फिर भी संतुष्ट नहीं कहते एकाद और कर ले वाइफ नहीं है माने पक्का नहीं है सबेरे है शाम को रहेगी पक्का नहीं है तो वैदर भाइफ और तीसरा है वैल्थ धन संपत्ति का पक्का नहीं है आज सबेरे आप करोड़ पती थे शाम को मैस बेक गिरा तो रोड़ पती हो जाए कंगाल हो जाए विकारी हो जाए भारत में ये तीनों ही मिश्चित है वैदर भी मिश्चित है wife भी निश्चित है wealth भी निश्चित है weather तो इतना निश्चित है जिसकी कोई कल्पना नहीं है हम आख बंद करके छोटे बच्चों को ये कहते सुनते है ये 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 पाउसा तुला देतो पैसा पैसा जाला खोटा पाउसाला मोटा ये मराधी की एक कविता है बच्चे गाते हैं महराष्ट में बारिश आओ जल्दी आओ और वो उनको मालूम है किस महिने में गाना है और ज़्यादा तर बच्चे गाते हैं उसके दो-तीन दिन में बारिश आ जाती क्योंकि उनको समय का पूरा ध्यान है कि ये समय है अब बारिश आने वाली है गाउ हमारे देश में मौसम की इतनी निश्चिंतता है कि मैं भारत में तीन लाख किलो मीटर का प्रवास कर चुका हूँ पिछले दस बारे वर्षों में छोटे छोटे गाउं में ऐसे लोग मैंने देखे हैं वो बादल की तरफ देखेंगे राजी भाई दस घंटे में बारिश आएगी मैं कहता हूँ यार तुम्हारे पास कोई सैटलाइट है क्या ये कैसे तुमने बता दिया दस घंटे में बारिश आएगी वो कहते हैं जी सैटलाइट क्या होता हमें नहीं मालूम लेकिन ये बादल का रंग देखके हमें मालूम है कि 10 घंटे में आएगी कि 5 घंटे में आएगी या नहीं आएगी और हमारा करोड़ों करोड़ों रुपए का सैटलाइट हर रोज फेल होता है वो बोलता है कि आज कोटा में 24 घंटे मूसला धार होगा आज दिन में एक बून भी नहीं गिरी है एक बून गिरी है कोटा में आज के सवेरे के सब अख़ान उठा के देख लो फ्रंट पेज में नियूज है कि अगले 24 घंटे कोटा में मूसला धार बारिश होगी एक बून भी नहीं गिरी है इसका मने सब सेटलाइट फेल एक-एक सेटलाइट चार-चार सो करोड का बनता है वो फेल है और यहां गाओं में रहने वाला साधारन गरडिया जो बकरी चराता है वो आस्मान देख के बता देता है कि 10 घंटे में बारिश आएगी 15 घंटे में आएगी हमारे लोग इतने होश्यार और अकलमंद हैं कि बकरी के लक्षुन देख के बता देते हैं बारिश आने वाली है एक बार मदिप्रदेश में मैं गया एक छोटे से गाओं में आदिवासी हम कहते हैं उनको आदिवासी तो हम सबी हैं वास्तम में वो बनवासी हैं जंगल में रहते हैं हम शहरों में रहते हैं वो बनवासी हैं आदिवासी तो हम सब हैं तो एक गाओं में मैं गया और उनसे मैंने पूछा भाई इस साल मौसम कैसा है ये तीन साल पहले की रखना है इस साल मौसम कैसा है तो सरपंच ने थोड़ी देर ऐसे देखा एक पेड़ की तरह पंदर मिनट के बाद कहा कि मौसम इस बार सामान नहीं मैं पूछा कैसे तो उसने का ये पेड़ देख रहे हो ना इसमें कोयल का घोसला देख रहा हूँ अगर कोयल का घोसला पेड़ के ऊपर के हिस्से में है तो समझ लो सूखा पड़ेगा और बिल्कुल नीचे के हिस्से में है तो समझ लो भयंकर बारिश होगी इस बार कोयल ने बीचों बीच घोसला बनाया है तो बारिश सामान ने हो गए मैं चला आया मैं चला आया और सच में उसकी भविश्यवानी सावित होई उस साल बारिश सामान में होई ऐसे लिए गाउं में गया आसाम के पास एक गाउं में गया व्याख्यान देने के लिए तो वहां के एक व्यक्ति को पूछा भई मौसम कैसा है तो उसने का राजी भई इस बार चीटियां जो है न ज्यादा भोजन इकठा कर रही है मुझे लगता बाल आने वाली है क्योंकि चीटियों का सभाव भोजन इकठा करने का नहीं है मुझे लगता बाल आने वाली है और उस साल सच में आसाम में बाल आई और लाखों लोग उसमें प्रभावित हुए हमारे लोगों को इतना हुनर और ग्यान कि चीटि को देखके बता दे कि बारिश कैसी होगी पक्षियों के घोजले देखके बता दे बारिश कैसी होगी जानवरों के विवहार का परिवर्तन देखके बता दे बारिश कैसी होगी इसका अर्थ एकी ही है कि यहां मौसम बहुत निश्चित है और जब हर चीज़ निश्चित होती है तो सिंटम्स पर्फेक्ٹ होते हैं उसमें वरियेशन्स नहीं होता है यूरोप में ऐसा कुछ भी निश्चित नहीं है वेधर तो बिलकुल निश्चित है भारत और यूरोप का अंतर अबी शुरू होरा है वैदर बिल्कुल निश्चित नहीं, वाइफ, यूरोप में तो लोग सोच ही नहीं सकते हैं कि एक पत्नी के साथ कभी एनिवरसरी मनाने को मिले, हाँ, आपको सुनकर ताजुब होगा, यूरोप में ये जो मेरिज एनिवरसरी है न, ये इस बात के लिए है कि आपको बड़ी शुब कामना है कि एक के साथ साल बर टिक गए आप, साल बर टिक गए बड़ी भारी शुब कामना है, नहीं तो साल बर भी कोई टिकता नहीं एक के साथ, और यूरोप में, अगर आप कुल जनसंख्या को जोड़ेंगे, परिवारों को जोड़ेंगे, तो मुश्किन से एक या 1.5 परसेंट लोग हैं, जिनकी सिल्वर जुबली हुई है, 25 साल, 1.5 परसेंट, गोल्डन जुबली वाला, शायद 10 परसेंट भी ना मिले, लेकिन भारत में, जैसे वैदर पक्का है न, वैसे वाइफ भी पक्की, मैं आपको पिछले 15 साल का घूमने का तजर्वा बताता हूँ, भारत की महिलाएं, पुरुषों की तुल्णा में 200 प्रतिशत ज्यादा बफादार होती हैं, पुरुषों की तुल्णा, पुरुष तो कभी भी भटकता, कभी-कभी उसकी इस्तिती कुत्ते से भी बत्तर होत होती हैं, लेकिन महिलाएं जो है न पत्नी, वो 200 प्रतिशत, 300 प्रतिशत, कभी-कभी 500 प्रतिशत बफादार होती हैं, मैंने इस देश में हजारों पत्नियों को देखा है, एक दो नहीं, क्योंकि मैं चिकित्सा भी करता हूँ, उमियोपैथी की, तो मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं, जिसमें पती विकलांग हो गया, शादी के तीसरे दिन, और पत्नी ने अभी तक उसको छोड़ा नहीं, ऐसे मेरे पास एक दो नहीं, हजारों पेशेंट की लिस्ट है, ऐसे मेरे पास बहुत लोग हैं, जिनको टांग तूट गई, जिन्दगी भर के ल पेशेंट हैं, उनके नाम तो नहीं बसा सकता, कि पुर्शों में पूरी नपुन सकता है, बच्चा पैदा करने में असमर्थ हैं, फिर भी उनकी पत्नी उनको छोड़ती नहीं, तो भारत की वाइफ, पत्नी, 200%, 500%, 1000%, कुछ होता हो, एकदम पक्की, आसानी से नहीं छोड़ होती हैं, और इतना ही नहीं है, वो तो कहती है, जी साथ जनम का साथ है अब तो, ऐसे कैसे छूट जाएगा, तो यहाँ वैदर भी पक्का है, वाइफ भी पक्की है, और वैल्थ भी पक्की है, धन संपत्ती के बारे में हमारे देश में एक बहुत महान बात कही गई तो दोनों हाथ से लुटाओ, मने धान करो, तो और बढ़ेगा. विध्या बढ़ जाए, ग्यान बढ़ जाए, और ज्यादा लुटाओ, तो और बढ़ेगा. इसको किसी महान कभी ने कहा कि नाव में बाड़े पानी और घर में बड़े संपत्ती तो दोनों हातों से उलीची है और हमारे यहां यह पक्की माननिता है कि जितना दान करो उससे ज़्यादा आता है मेरे बहुत दोस्त हैं इस देश में जो शायद सौसो करोड से उपर का बिजनिस करते हैं और वो हर साल करोडों रुपए जाकर दान कर देते हैं तिरुपती बाला जी के मंदिर में करोडों रुपए दान कर देते हैं हमारा एक दोस्त है वो तो दस किलो सोना दान कर देता हर साल जाए बताता नहीं है कहता ये गुप्त दान दस किलो सोना मैं पूछा भाई ये क्या है वो इंकम टेक्स नहीं देता इंकम टेक्स की चोरी करने के लिए चार चार्टेड अकाउंटेंट है उसके पास जिनको 35-35 हजार रुपई की सेलरी देता है और कहता एक पैसा भी ना जाए मेरा इंकम टेक्स में ध्यान रखो वो ही आदमी चुपचाप जाता है दस किलो सोना दान करके आता है तिरुपती बाला जी एक दिन मैंने पूछा भाई ये क्या चक्कर है इंकम टेक्स में तो तुम देते नहीं तिरुपती बाला जी को करोणों रुपए दे देते हो तो कहता है तिरुपती बाला जी मेरे बिजनिस पार्टनर है आपको नहीं मालू मैंने कर नहीं तो उसने का मैंने कसम खाई है उनके सामने कि जितना धन आएगा उसका दस प्रतिशत तो दान करूंगा चाहे कुछ भी हो जाए तो तिरुपती बाला जी और देते हैं और देते हैं और देते हैं तो मेरा तो बढ़ते ही जा रहा है बढ़ते ही जा रहा है आप जानते हैं तिरुपती बाला जी के मंदिर में साल भर के सोने का दान पांसो किलो से उपर है साल भर का सोने वैश्नो दिवी के मंदिर में साल भर के सोने का दान 400 किलो के आसपास आ गया है और ऐसे भारत में एक दो नहीं 23,000 मंदिर है जहां हर साल टनो टन सोना दान में आता है टनो टन मीट्रिक टंस में आता है कैसे दान करो दान करो दान करो तो धन और बढ़ेगा और बढ़ेगा और बढ़ेगा ये यूरोप में कहीं नहीं है अमेरिका में भी नहीं है कहीं वहां तो दान देना हो तो तब होता है जब सरकार का कोई दवाव हो आपके उपर आम आदमी तो कुछ करता वरता नहीं और ये जो दान देने का संसकार है ये शायद भारत के भूगोल खंड में प्रकरती से आया हो छोटे-छोटे बच्चे भी यहाँ दान देते आज का मैं अक्वार पड़ रहा था तो पता चला कई स्कूल के बच्चे बार प्रभावितों के लिए अपना जेव खर्चिकठा कर रहे है और बेजने की तैयारी में है थोड़े दिन पहले कारगिल युद्ध हुआ था बच्चों ने हजारों लाखों करोडों रुपई कठे करके बेज़ दिये कारगिल युद्ध में तो बच्चों को बच्चपन से ये संस्कार है शायद हमारे ये खून में है या हमारे डीने में है हमारा जेनेटिक मिटीरियल ऐसा है जो बिना दान दिये हमको संतोश ही नहीं होता और शायद ये पूरा देश दान से ही चलता है सरकार नहीं चलाती इस देश सरकार तो जितनी संस्थाइं चलाती है सब घटे में हैं और दान से चलने वाली सब संस्थाइं फाइदे में आप देख लो इस देश कहीं भी जो मंदिरों को संस्थाइं चला रही है एकदम चाक चौबंद है 24 घंटे भोजन प्रसाद मिलता है जो मंदिर सरकार के खाते में गया पीने को पानी भी नहीं मिलेगा आप जानते कितने गुर्दवारे हैं जो 24 घंटे लंगर खिलाते हैं इस देश में 23,80,000 से जादा मंदिर हैं पुल भारत में इन सभी मंदिरों में अधिकांश मंदिर दान से चलते हैं सरकार किसी मंदिर को नहीं चलाती हाँ हमारी निगम्मी और बेईमान सरकार हैं मंदिरों में आई हुए दान पर जपटा मारने के लिए तो तैयार बैटी रहती हैं अपने खजाने से एक पैसा उसमें नहीं देटी ऐसी इस्तिती हमारे देश में है तो यहां वैल्थ का तो चक्करी दूसरा हमारे यहां तो एक बार एक बहुत बुजर्ग व्यक्ती ने मुझे सिखा दिया एक ऐसी बात जो दस साल की पढ़ाई में मुझे कोई नहीं सिखा पाए इस देश में ऐसे विद्वान लोग हैं जो किसी युनिवर्सिटी में नहीं गए किसी कॉलेज में नहीं गए विद्वता की इतनी उची उची बातें सिखा देते हैं कि हरान होता है आदमी मैं भी बहुत हरान है एक बार आंधु प्रदेश के छोटे से गाउं में एक असी साल के बुजर्ग ने मुझे समझा दिया मैंने पूछा दादा जी इतना दान क्यों करते हैं भारत मैं धन के ती नहीं अंतिम रास्ते हैं धन के ती नहीं अंतिम रास्ते हैं या तो इसको भोग कर लो या तो इसको दान कर लो नहीं तो ये चोरी चला जाएगा या तो भोग कर लो या तो दान कर लो नहीं तो चोरी चला जाएगा भोग हम कर नहीं सकते क्योंकि इशा वास्यम इदम सर्वम यत्टिंच जगत त्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था मा गरदह कस्व सिद्धनम ये हमारे जीन में है कून में है दियोनी में है भोग तो कर नहीं सकते करेंगे तो एगस से मर जाएंगे और पतानी क्या-क्या हो जाएगा तो भोग तो हम करते नहीं है और ये मैंने देखा है भारत में जो पुराने करोर पती है नए वालों की बात नहीं करता है तो एगस से मर जाएंगे और पतानी क्या-क्या हो जाएगा तो भोग तो हम करते नहीं और ये मैंने देखा है भारत में जो पुराने करोर पती है नए वालों की बात नहीं करता पुराने जितने भी करोर पती है एक धोती और एक कुर्टा उसी में जिन्दगी काट देते मैंने घंश्यामदास जी बिरला की जीवनी पड़े और उनके बारे में ये सुनकर बहुत आश्यर होता है कि दो या तीन जोड़ी कपड़े में जिन्दगी बीत गई और हजारों करोर का सामराज जिनोंने स्थापित कर दे लेकिन उनकी आधुनिक फीड़ी बिल्कुल उल्टी है शायद वो एक घंटे तो इसमें लगाती है कि कौन सी शर्ट के साथ कौन सा पैंट पहने क्योंकि घर में इतनी शर्ट और इतनी पैंट है कि कॉम्बिनेशन बनाने में घंटों लग जाते है जिस आदमी ने हजारों करोड का इंपायर कड़ा कर दिया शून मैंसे वो दो धोती दो कुरते या तीन धोती तीन कुरते में जीवन काट गया आप ऐसे मैं हजारों लोगों को जानता हूं जो करोड़ पती है और अंगोचा लपेटे ही जिन्दगी बिता दिया एक बनियान और एक नीचे तावल अंगोचा बस खतम कहाने हम मानते हैं कि जादा भोग अपने लिए नहीं है और भारतियता में जो सबसे बड़ी माननिता है न वो ये है कि कम से कम अपने ऊपर खर्च करो क्यों ये शरीर नश्वर है इसको लीप पोतने में क्यों लगे हुए थोड़े दिन में चला जाएगा कुछ बचेगा नहीं इसमें तो जादा से जादा दूसरों पर खर्च करो तो हमारा जो निजी जीवन है ना प्राइवेट लाइफ वो बहुत सयमित है कम खर्चे वाली है और हमारी जो पब्लिक लाइफ है वो बहुत खर्ची ली है बहुत पैसे वाली है पब्लिक लाइफ माले हम मंदिर बनाएंगे करोणों रुपई खर्च करें मंदिर का प्रतिष्ठा समारों होगा करोणों रुपए खर्च करें, दावत होगी या क्या होगा, सब कुछ होगा, करोणों रुपए खर्च होगे लेकिन हम अपनी जिंदगी में कम से कम खर्च करें हम शादियां करेंगे बेटे बेटियों की, बहुत खर्चा होगा लेकिन निजी दिन्दगी में कसकसाते हैं रद्दस रुपई खर्च करने के लिए ये हमारा जेनेटिक मैटीरियल है ये डियने ऐसा है और ये डियने कोई आज का नहीं है हजारों साल का है तो ये शायद भूगोल की स्थिती ऐसी है इसमें से बना होगा शायद ईशावासियम इदम सर्वं जो किसी महाल व्यक्ति ने कह दिया वो हमारी रग रग में घुसा होगा इसलिए तो कहा जो अंदर होता है वही कहा जाता है और जो होता ही नहीं है वो निकल नहीं सकता मूँ से तो हमारी रग रग में होगा पुराने सब लोगों को मैं देखता हूँ इतना सीधा सादा सरल जीवन और पैसे संपत्ति में करोर पती तो हमारे यहां वेल्थ के बारे में इतनी निश्चिंतता है कि इसको दान करो बहुत बढ़ेगा नहीं करोगे तो चोरी जाएगा चोरी जाएगा तो अफसोस करोगे और वो हमें दिखाई देता है आज के जमाने में जो कंजूस लोग पैदा हो गए अमेरिका और यूरोप से प्रभावित होकर यह जो कंजूस है ना यह भारत के नहीं है यह सब अमरीकी हैं यूरोपियन हाँ मैं मानता ही नहीं कि जो कंजूस है वो भारतिय है भारतिय कंजूस हो गया तो भारतियता चली जाएगी यह जो अमरीकी असर हम में आ गया यूरोपियन असर आ गया हम कंजूस हो गए तो कंजूस लोगों को मैंने देखा है कि उनका धन सब चोरी ही जाता है या तो कभी income tax वाले ले जाते हैं कभी sales tax वाले ले जाते हैं कभी value added tax वाले ले जाते हैं और वो फड़़भणाता रहता है तड़पता रहता है उसकी आँखों के सामने लूट होती है मैं उसको कहता हूँ अगर तुमने दान कर लिया होता तो संतोष्ट नो होता है कि यहां सच चोर उचक्के बेईमान लुच्चे लफंगे जो अधिकारिये लेक है तुम्हारा सब अब कसकते रहो तो भारतिय तो कंजूस हो नहीं सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि भारतिय प्रकरती कंजूस नहीं है हम कैसे हो जाएंगे हमने सुना है यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे और यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे जो पिंड में है वो ब्रह्मांड में है जो ब्रह्मांड में ह तो हमारा ब्रह्मांड तो इतना रिच है इतना धनी है संपत्तिवान है हम कंजूस कैसे हो सकते हैं कितना धनी है हमारा ब्रह्मांड हम एक बीज डालते हैं उसमें से सौ बीज निकल आते हैं हम एक आम की गुठली लगाते हैं उसमें से हर साल बेड़ हजार आम तूटते हैं क कम से कम पचास साल तक और जो ठीक देख बाल करें तो सौ साल तक हम एक बीज बाजरे का डालते हैं बाली पर धाई तीन सो भीज आ जाते हैं प्रकरती ने हमको इतना दिया है ब्रह्मांड में इतना कुछ मिला है तो हम कंजूस हो नहीं सकते जैसी प्रकरती वैसे हम तो यह कं भी यूरोप और अमेरिका में जाए ना अमेरिका में आप तो ये विशेश दिखाई देता है किसी भी अमेरिकन आदमी से बात करिए और अब तो जो हिंदुस्तानी अमेरिका में रहते हैं उनसे भी बात करिए हर समय दिमाग में एक ही घंचकर घुमता रहता है बैंक बैल आप किसी भी अमेरिकन से पाँच मिनिट बात कर लीजे पाँच मिनिट में दो बार पूछ लेगा आपका बैंक बैलेंस कितना और किसी अमेरिकन लड़की से बात कर रहे हैं तो पाँच मिनिट में पाँच बार पूछ लेगी आपका बैंक बैलेंस कितना सारी कैलकुलेशन समाज की इज़त bank balance से समाज की प्रतिष्ठा bank balance से समाज का सब कुछ bank balance मैं बारवर सोचता हूँ कि इनके मन में इतनी चिंता क्यों है पैसे को लेकर क्योंकि निश्चिंतता नहीं है मालूम नहीं है कि ये संपत्ती आज है तो कल भी रहेगी हम हिंदुस्तानी इतने आश्वस्त है कि ये आज भी है कल भी रहेगी जो दान करने की परंपरा अपनाते रहे तो तो वेल्थ भी है वाइफ भी पक्की है वेदर भी पका है यूरोप में ये तीनों ही चीज़ें पक्की नहीं अब जरा कल्पना करिए जिस देश में ये तीनों चीज़ें पक्की नहीं होगी वहां की व्यवस्था कैसी होगी और जिस देश में ये तीनों ही चीज़ें पक्की होगी वहां की व्यवस्था कैसी होगी और जिस देश में इतना कड़ा मौसम होगा बरफी बरफ बरफी बरफ जो हमेशा ठंडी रहती है आदमी को भी ठंडा बना देती है कुछ बैज्ञानिकों ने सिद्ध किया है कि ज्यादा ठंड में रहने वाले लोगों को कोमलता नहीं रहती मन में और शरीर में भी इसको ऐसे समझेए कि अगर आपको चारो तरफ बरफ की सिल्लियों के बीच में बिठा दिया जाए थोड़े ही समय में आपकी सारी हड्डियां और माश पेशियां कड़क हो जाएंगी कभी करके देख लीजए तो ज 새벽 लोग 9,90 महिने चारो तरफ बरफ से घिरे रहते हैं उनकी हड़ियां और माश पेशियां सब कड़क रहती हैं और हड़ियां माश पेशियां कड़क हैं तो मन पे भी तो कुछ असर पढ़ता होगा ना तो मन भी कड़क है होगा यूरोप और अमेरिका की लोग ऐसे ही है जैसे ठंडी बरफ होती है नकली मुसकराहट नकली इज़त नकली सम्मान सब कुछ नकली एकदम बरफ जैसा असलियत उसमें कुछ भी नहीं कोई मुसकराएगा भी तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह नकली मुसकरा रहा है अंदर से नहीं मुसकरा और इज़त और सम्मान देने का तो प्रश्ली ही नहीं है अब यह जो इलाके में रहने वाले लोग है इनका निजी जीवन कैसा है दो तीन छोटी छोटी बातें बताता हूँ यूरोप का एक बहुत बड़ा फिलोसफ हर उसका नाम रूसो रूसो की आटो बाइग्रैफी मैंने बार बार पढ़े वो उसमें लिखता है कि मेरी जिन्दिगी में पांच बच्चे हुए इसको भ्यान से सुनना आप रूसो माने आज से लगब दोसो समा दोसो साल पहले का व्यक्ति और उस जमाने की व्यवस्था का प्रतिनी दी तो आज से दोसो साल पहले का यूरोप कैसा है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं रूसो कह रहा है कि मेरे पांच बच्चे हुए उसमें से चार मैंने लावारिस छोड़ दिये एक को पाला हुए एक को ही रखा घर में चार को छोड़ दिया फिर आगे लिखता है कि चार को छोड़ा कहा तो कहता है कि जब मेरा पहला पछ्चा हुआ तो मैं अपनी पत्दी के पास नहीं था आप जिरा सुनना इसको ध्यान से मैं मेरी पत्नी के पास नहीं था और मेरी इक्षा नहीं थी कि वो बच्चा पैदा हो लेकिन मेरी पत्नी ने कर दिया तो मैंने उसको घर के बाहर टोकरी में रख दिया कुत्ते उसको खा गए पहला बच्चा रूसो लिख रहा है कि दूसरा बच्चा जब पैदा हुआ तो मैंने उसको चर्च में छोड़ दिया और अब वो अनाथों की तरह पल रहा है तीसरा बच्चा हुआ तो किसी फादर को दे दिया बैक्टिसम करने के लिए चौथा हुआ उसको भी घर के बाहर फेक दिया बेडिया खा गया पांचवा कहता है मैंने मेरे साथ रखा है और ये बात जब रूसो लिख रहा है दे ग्रेट यूरोपियन फिलोसफर तो अंत में वो कहता है कि मैंने जो कुछ किया वो यूरोप की परंपरा के हिसाब से किया क्योंकि यूरोप में धाई हजार साल से यही परंपरा चल रही है क्या परंपरा चल रही है बच्चों को लावारिस छोड़ना घर के बाहर बच्चा पैदा हुआ घर के बाहर टोकरी में रख दिया कुटा खा जाए, बेडिया खा जाए, कोई जानवर खा जाए बच्चा पैदा हुआ, घर के बाहर रख दिया कोई चर्च के व्यक्ति की निगाह पड़ गई उठा ले गया, चर्च में दान कर दिया तो लावारिस की तरह से पलने लगा बच्चा पैदा हुआ, तो बाहर छोड़ दिया ये चक्कर क्या है, धाई हजार साल ये परंपरा यूरोप में चली कारण क्या, बच्चों को लावारिस छोड़ना तो रूसो कहता है, कि बच्चे पती-पत्मी के आनंद में बाधक हैं इसलिए इनको रखना अच्छा नहीं है पती-पत्मी का आनंद में शारीरिक आनंद तो शारीरिक आनंद में बच्चे बाधा हैं, इसलिए इनको रखना अच्छा नहीं है तो वो कहता है कि हमारी परंपरा में और माननिता में शारिरिक आनंद ही सब कुछ होता है बाकी दुनिया में कुछ नहीं होता फिर अंत में वो कहता है कि ये शारिरिक आनंद की जो फिलोसफी है वो मेरी नहीं है मेरे गुरू प्लेटो की और प्लेटो रिपब्लिक में लिख रहा है कि हर मनश्य को जीवन का आखरी उद्देश है आनन्द की प्राप्ती और वो आनन्द कौन सा शरीर का तो शरीर के आनन्द की प्राप्ती जीवन का चरम उद्देश है बच्चे अगर उसमें रुकावट है तो उनको घर में रखना नहीं है छोड़ देना है बते है कि ये जो परम्परा उनके हाँ 20-雨 साल चली प्aba exactly लावरिश चोड़ना तो प्लैटों पैपि अपने बच्चे लावरिश चोड़े है अरस्तू ने बहीं छोड़े लैविनिड्स ने भी छोड़े देकार्ते ने भी छोड़े प्लैटों ने दो अब इसको रखना दोड़ी है, छोड़ दो इसको तो इन छोड़े हुए बच्चों को समालने के लिए वहाँ के राजाओं ने और सरकारों ने कुछ संस्थाएं खड़ी की हैं जिनको कॉन्वेंट कहा जाता है अंग्रेजी का एक शब्द है कॉन्वेंट का माने है लावारिस बच्चों का स्कूल यूरोप की पुरानी पुस्तके जवाब पढ़ेंगे न तो बहुत सारी कॉन्वेंट संस्थाओं का वरणन है उसमें ये Convent, वो Convent, Michelle Convent, Jesus Convent, Mary Convent, Falana Convent, ये सब Convent माने लावारिस बच्चों के स्कूल, क्योंकि बच्चों को माबाप पालते ही नहीं, अब उनको तो कहीं न कहीं रखना है, या मर जाएं, जानवर खा जाएं तो ठीकी है, अगर बच गए जानवरों से, तो कुछ तो करना है, तो सरकार उसकी व्यवस्था करती है, या राजा व्यवस्था करता है, उस व्यवस्था की संस्था का नाम है Convent, Convent का अरथ है लावारिस बच्चों का स्कूल, जहां पर ऐसे बच्चे पढ़ते हैं, जिनके माता पिता का पता महीं, अब होता क्या है, कि Convent में जो बच्चे कहते हैं कोई टीचर नहीं कहता ये मेरे फादर है ये मेरी मदर है ये सिस्टर है ये ब्रदर है क्योंकि असली नहीं है तो नकली सही काम चला अब इस गहराई को जरा समझे कि जिस यूरोप में धाई हजार साल बच्चों को घर में पाला नहीं जाता उनको कॉन्वेंट में रख्था जाता है इसलिए वहां मदर फादर सिस्टर और ब्रदर होते हैं अब भारत में भारत में अंग्रेज आए तो उनके साथ कॉन्वेंट स्कूल भी आए अब वो गली गली चौराहे चौराहे खुल गए हैं यहां तो ऐसी विचित रिस्थती है बजरंग बली कॉन्वेंट स्कूल हाँ दिखाओं आपको चलिए मेरे साथ सरस्वती देवी कॉन्वेंट स्कूल संतोशी माता कॉन्वेंट स्कूल बगवान भला करे इन सब लोगों का महावीर स्वामी कॉन्वेंट इसको अभी बंबई में खुल गया बैंगलोर में खुल गया और जेन लोगों में खुला महावीर स्वामी कॉन्वेंट इसको महावीर स्वामी का इस कॉन्वेंट से क्या लेना देना है बजरंग बली का इस कॉन्वेंट से क्या लेना देना है संतोशी माता का ये कॉन्वेंट से क्या लेना देना है बिना सोचे बिना अकल हम ये जो करते हैं अब कॉन्वेंट वहां तो इसलिए है कि बच्चे पालते नहीं तो कोई तो संस्ता चाहिए तो उसके लिए कॉन्वेंट है हमारे हिंदुस्तान में कौन ऐसे परिवार है जो अपने बच्चों को लावारिस छोड़ते जरा ढूंड़िये कोटा में कितने है गलती से अगर किसी बच्चे के माबाप का देहान्त हो जाए कम उम्र में तो उसके चाचा चाची, पाउ उताई, मामा मामी, मौसा मौसी, बुवा फूपा सब तैयार हैं उसको रखने के लिए यहां तो कोई अनाथ होता नहीं यहां तो कोई लावारिस होता नहीं और जिस देश में अनाथ और लावारिस नहीं हैं वहाँ कॉन्वेंट स्कूल क्यों है परिनाम अब जानते हैं क्या हो रहा है हमारे बच्चे कॉन्वेंट में जाते हैं तो उनको तो अंग्रेजी परंपरा से मदर फादर ही सिखाया जाता है कि देखो ये जो व्यक्ति है ना ये फादर है ये मदर है एक घर में है असली दूसरा है नकली और भारतिय परंपरा पता है क्या है हमारी परंपरा है कि एक बच्चे की दो माताएं तो हो सकती हैं बाप दो कभी नहीं होते बगवान क्रश्न की दो माता हैं एक ने जनम दिया एक ने लालन पालन किया बगवान राम ने जिन्दगी भर अपनी तीन माताओं को माना एक तो जनम देने वाली कौशल या माता बाकी केकई और सुमुत्रा को भी माखे समा नहीं माना इस देश में जितनी आप पुरानी बातें उठाएं हर जगे दो माताओं तीन माताओं मिल जाएं बाप किसी के दो नहीं क्योंकि दो बाप हमारे या अच्छे नहीं माने जाते माताओं हो सकते हैं बाप अच्छे नहीं माने जाते हैं एक धाई माह होती है एक असली माह होती है बाप दो नहीं होते और अंग्रेजी में जिन बच्चों के दो बाप होते हैं उनी को bastard कहते एक अंग्रेजी शब्ट सुनाए B.A.S.T.A.R.D. bastard माने जिस बच्चे के दो या दो से अधिक बाप वो है bastard तो हमने अपने सब बच्चों को भेज दिया है convent में bastard होने के लिए और बड़े गर्व से कह रहा है देखो मेरा बेटा फलाने convent में मेरी बेटी धिमा के convent में मैं बड़ा अच्छा हूँ बास्कर्ड बना रहे हैं अपने बच्चों अच्छे क्या है अगर सोच समझ के अकल के साथ ये किया होता कि यूरोप में तो convent इसलिए चलते हैं कि बच्चे लावारिस हैं यूरोप के परिवार में बच्चों को पालने की परमपरा हजारों साल से नहीं है एक बात और दूसरी बात एक और जिससे भी ज़ादा गंबीर है कि यूरोप के परिवारों में बच्चे किस बाप के हैं ये पता करना एकदम मुश्किन है बहुत मुश्किन है कारण क्या है वहाँ जो शारीरिक संबंद है वो इतने खुले हैं इतने फ्री हैं कि कोई भी किसी के साथ जाए और जिन समाजों में शारीरिक संबंद बहुत खुले होते हैं जहाँ पर शारीरिक संबंदों में liberalization होता है वहाँ पर बाप का पता करना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो माँ जानती नहीं है क्योंकि पतानी कितनों से संसर्ग वो करती है और यह ऐसा क्यों होता है वो ये कहते हैं सेक्स ही जिंदगी का चरम आनन्द है इसके अलावा कुछ नहीं तो सेक्स भोगने के लिए एक स्पती से संतुष्ट होते हो तो ठीक है नहीं तो 2 के पास 3 के पास 5 के पास 10 के पास 20 के पास पचास के पाद सौन कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि सेक्स संतुष्टी ही जिन्दगी का चरम आनंद है ध्यान रखना और ये प्लेटो कहता है अरस्तू कहता है लिबिनिट्स कहता है दिकारते कहता है रूसो कहता सारे फिलोसोफर कहते हैं पर ये जिन्दगी का चरम आनंदी ये है सेक्स में डूबना तो एक से नहीं मिलेगा तो दूसरा दूसरे से नहीं मिले तीसरा तीसरे से नहीं मिले चौथा इसलिए शारिविक संबंदों में कोई मर्यादा नहीं है इसलिए वहाँ विवाह करना जरूरी नहीं है इसलिए यूरोप में विवाह नहीं होते आपको मालूम है आज भी यूरोप में 70% दिना विवाह के लोग रहते हैं एक अंग्रेजी में आजकल शब्द आया है Live in relationship बहुत चल रहा है इसका मतलब है दिना विवाह के साथ साथ रहना दो दिन एक के साथ रहना तीन दिन दूसरे के साथ पांच दिन तीसरे के साथ महीने चौते के साथ दो महीने पांच में के साथ साल बर में 10-20 बदल दो ये आज की परंपरा नहीं है हजारों साल की तो विवाह होता नहीं है बिना विवाह के ही सब होता है तो विवाह की परंपरा भी नहीं है माननिता भी नहीं है इसलिए विवाह करना कराना वहां कुछ महत्वपूर बात नहीं मानने जाते हैं अब जहां सेक्स संबंद ही जिन्दगी का सारा उतकर्ष है चरम है तो वहां फिर माननिता क्या है वहां माननिता ये है कि इस्तुरी और पुरुश ऐसे ही है जैसे इस्तेमाल करने वाली वस्तुएं जब तक मज़ा देती है इस्तेमाल करो जिस दिन नहीं देती है फेट दो नहीं ले आओ तो महिला जब तक आनंद दे रही है तब तक रखो जिस दिन बेकार हो गई घर के बाहर निकालो दूसरी ले आओ बजार में मिलती है अब परिणाम क्या होता है कि एक साथ बहुत सारी महिलाओं से शारीरिक संबंद रखना तो पता कैसे चले बाप कौन सा है टेक्स संबंद ही जिन्दगी का सारा उतकर्ष है चरम है तो वहाँ फिर माननेता क्या है वहाँ माननेता ये है कि इस्त्री और पुरुष ऐसे ही है जैसे इस्तेमाल करने वाली वस्तुएं जब तक मजा देती है इस्तेमाल करो जिस दिन नहीं देती है फेट दो नहीं ले आओ तो महिला जब तक आनंद दे रही है तब तक रखो जिस दिन बेकार हो गई घर के बाहर निकालो दूसरी ले आओ बजार में मिलती है अब परिणाम क्या होता है कि एक साथ बहुत सारी महिलाओं से शारिरिक संबंद रखना तो पता कैसे चले बाप कौन सा है बिना शादी के बच्चे होंगे तो पता कैसे चले बाप कौन सा है तो इसलिए यूरोप में परिवार बनता नहीं है परिवार तो कुछ निश्चित बिंदू से शुरू होता है ना परिवार तो ऐसे शुरू होता मेरी माने का देख ये तेरे पिताजी है बस वहीं से शुरू हुआ वहाँ कोई मा ये कह नहीं सकती कि ये तेरे पिताजी पता ही नहीं है उसको कौन सा पिताजी है और ये एक दो साल नहीं रहा है धाई हजार साल ये रहा है और धाई हजार साल में कम जादा होता रहा आज भी 2006 में यूरोप में यही चल रहा है मैक्सिमम लोग लिविन रिलेशन्शिप में है दरम पत्नी और पती बनके नहीं गर्ल फ्रेंड बॉइफ्रेंड है पती पत्नी नहीं जो हमारी परिभाशा है न पती पत्नी की नहीं तो वहाँ फिर होता क्या है वहाँ फिर होता ये है कि जब इतने सारे लोगों से इतने तरह के संबंद आप रखें तो सबसे ज़्यादा veneral diseases sex जनित रो सबसे ज़्यादा इसी समाज में सबसे ज़्यादा और आजकल तो आप सुनते हैं न बार बार वफादार रहो एकी पत्नी से संपर्क रखो नहीं तो ये हो जाएगा ये हो जाएगा यूरोप में ये कहानी धाई हजार साल से ऐसे ही चल रहे है उनके समाज में ऐसे लोगों ने जन लिया वो कहने लगे कि ये अच्छा नहीं है गलत है इसमें कुछ लिमिटेशन्स करो नियम बांदो परिवार बनाओ शादियां करो शादियों के साथ रहो ऐसे कुछ लोग आते रहे लेकिन उनको जिन्दा नहीं रहने दिया समाज में अब मैं कहानी सुनाता हूँ ऐसे ही एक यूरोपियन व्यक्ती थे जो आज से लगबग सोले सो साल पहले यूरोप में पैदा हुए उनका नाम था वेलेंटाइन और ये कहानी है चार सो अठतर एडी एडी माने ईसा की म्रत्यू के बाद आफ्र डेथ आज से लगबग तेरे सो साले तेरो साल पहले की कहान एक वेलेंटाइन नाम के महापुरुष ने जनम लिया जो ये कहता था कि हम जो शारीरिक संबंद रखते हैं कुत्तों की तरह से जानवरों की तरह से ये अच्छे नहीं है इन में से ये खराबी ये खराबी तो इनको ठीक करो एक पती एक पत्मी के साथ रहो विवा करके रहो शारीरिक संबंदों को उसके बाद ही शुरू करो ऐसी ऐसी वो बाते करते थे और वो वेलेंटाइन वहाशे जो जो नौजवान उनके संपर्ख में आते थे उनको यही सिखाते थे रोज उनका भाशन यही चलता था संयोग से वो चर्च के पादरी हो गई तो चर्च में आने वाले हर आदमी को यही बोलते थे कि भाई शादी कर लो तभी संबंद रखो बिना शादी के संबंद मत रखो तो कोई-कोई उनसे पूछता था कि आपको यह वाइरस कहां से गुज गया यह तो यूरोप में है नहीं कहीं तो वो कहते थे कि आज कल मैं इस्ट वन फिलोसफी का अध्यन कर रहा हूँ उसमें यह समझ में आ रहा है इस्ट समझते यह इस्ट मने भारत आज से 1600 साल पहले 1700 साल पहले का भारत पूरा इस्ट लगबग वही था चीन में भारतिय सब्विता बुद्दिजम इंडोनेशिया में भारतिय सब्विता बुद्दिजम जितनी दूर तक नजर जाती है इस्ट और फार इस्ट में सब जगे भारत और भारती था ये बांबरी तो अभी बनी तो वो कह रहे हैं कि मैं आजकल इस्टन फिलोसोफी का अध्यन कर रहा हूं और मुझे लगता है कि वो परफेक्ट है मुझे के लिए मैं चाहता हूं कि आप ये मानो तो कुछ लोग मानते थे तो वो वेलेंटाइन पता है क्या करते थे चर्च में बच्चों की शादियां कराते थे चर्च में बच्चों की शादियां कराते और एक दो नहीं उन्होंने सेक्णों शादियां करें जिस समय ये वेलेंटाइन हुए उस समय रोम में एक राजा था उसका नाम था क्लॉडियस बड़ा राजा था संब्राट है चक्रवर्ती संब्राट क्लॉडियस ने कहा कि ये जो आदमी है वेलेंटाइन हमारी यूरोडियस की परंपरा को बिगार रहा हम बिना शादी करके रहने वाले लोग मौज मजे में डूबने वाले लोग और ये सबको शादियां करवाता फिर रहा है तो क्लॉडियस ने एक दिन आदेश दिया कि वेलेंटाइन को पकड़ के लाओ तो गया वेलेंटाइन वेलेंटाइन को पूचा तुम ये क्या गरलत काम कर रहे हो अधर्म फेला रहे हो अब संस्कृति ला रहे हो हमको ये मंजूर नहीं है वगरा वगरा तो उसने का कि मुझे ऐसा लगता है कि यही ठीक है तो क्लॉडियस ने उसकी एक न सुनी और उसको फासी की सजा का आदेश दे दिया तो 14 फरवरी सन 498 को वेलेंटाइन को फासी हो गई आरोब क्या था कि वो बच्चों की शादियां कराते हैं इसलिए फासी हो गई माने शादी कराना जुर्म है तो फासी हो गई जिस दिन उनको फासी हुई तो जिन बच्चों ने वेलेंटाइन के कहने पर शादिया की थी उन्होंने वो दिन वेलेंटाइन डे मनाना शुरू कर दे अब ये वेलेंटाइन डे की कहानी है यूरोप में वेलेंटाइन डे होता है क्योंकि वहाँ शादी नहीं होती और जो कर ले वो वेलेंटाइन डे मनाता है अब भारत में दिना अकल, दिना सोचे, दिना समझे हमने वेलेंटाइन डे चालू कर दिया इसकूलों में, कॉलेजों में पागनों की तरह से वेलेंटाइन डे वेलेंटाइन डे वेलेंटाइन डे और इस धंदे में बड़ी-बड़ी कंपनिया लग गए जिनको ग्रीटिंग कार्ट बेचने हैं वेलेंटाइन डे का ग्रीटिंग कार्ट वेलेंटाइन डे का गिफ्ट और वेलेंटाइन डे का तो मिठाई और इन डे में फसे हुआ है और ऐसे मूर्ख है कि वो जो कार्ड भेजते है न उसमें लिखते है वुड यू भी माई वेलेंग टाइम हाँ इसका सही मतलब है कि आप मेरे साथ शादी करोगे और वो एक को नहीं ददस को भेज देते हैं बीस बीस को भेज देते हैं पच्चीस अगर खाना खाने गया तो उनके घर में एक दादाजी है दादाजी प्ढसरत साल पे उनको 25 ग्रीटिंग काड आये है लिखा हुआ अभूड यू भी माई वेलेंटाइन लिखने वाले कौन है पंद्र भीस साल के लड़के लड़कियां तो दादा जी को वैलेंटाइन बना रहे हैं मूर्खों को पता नहीं है कि वैलेंटाइन होता क्या बिना सोचे बिना समझे ये जो हम लेते हैं न ये ऐसा नाश करता है तो यूरोप की तकलीफ है वहाँ शादियां नहीं होती है शादी कराने वाला कोई पैदा हो जाए तो उसको फांसी हो जाती है इसलिए वो कभी-कभी ऐसे लोगों को याद करने के लिए कुछ सेलिबरेट करते हैं हम उनकी नकल करें ये बिल्कुल जरूरी नहीं ऐसा है यू उसमें आत्मा नहीं होती जरा ध्यान से सुनना आप इस्त्री में आत्मा नहीं होती पुरुष में ही आत्मा होती तो इस्त्री क्या है तो प्लेटो कहता है कि जैसे मेज है कुरसी है टेबल है फैन है वैसे इस्त्री वस्तू जैसी है जब चाहो फेग दो जब चाहो उठान उसमें आत्मा नहीं होती वही प्लेटो अपनी किताब लॉज में लिखता है कि चुकि इस्त्री में आत्मा नहीं होती इसलिए वो सत्य असत्य का विवेक नहीं कर सकती क्या सत्य है क्या सत्य है क्या करने लायक है क्या करने लायक नहीं है तो उसका भेद नहीं कर सकती इसलिए न्यायाधीश को आवश्यक है कि किसी इस्तरी की बात को ना सुने तो यूरोप में कानून बना कि कोई भे मुकदमे में इस्तरी की गवाही सुईकार नहीं की जाएगी ये कानून बना यूरोप में और ये कानून 1950 तक लागू रहा हूँ आज से मातर साट साल पहले तक या 55 साल पहले तक ये पूरे यूरोप में है फ्रांस, जर्मनी, स्वीडन, स्विजलेंड, देनमार्क, नौर्वे, बेल्जियम सब देशों में ये कानून कि इस्त्री की गवाही अदालत में सुईकार नहीं होगी 1950 में आके इस पे बवाल कुआ क्योंकि वो कहते हैं इस्त्री में आत्मा नहीं है तो इस्त्री में आत्मा नहीं है तो फिर यहां से बहुत कुछ शुरू हो जाता है तो इस तरी संपत्ती की अधिकारी नहीं है इस तरी फैसले लेने की अधिकारी नहीं है इस तरी घर में वस्तू के जैसी है सजावट के लिए रखो जब खराब लगे तो बदल दो मने खरीद बेच की वस्तू है बदलने की वस्तू है और 1950 तक तक तो यूरोप की बैंकों में महिलाओं को बैंक एकाउंट खोलने का अधिकार नहीं था 1950 तक ये जो बैंक ओफ अमेरिका है ना एन जे ग्रिंडले इस्टेंडर्ड चार्टेट इन सभी बैंकों में अप्टू 1950s कोई महिला का एकाउंट नहीं था सबपुरुश के अकाउंट महिला एकाउंट खोल नहीं सकती ऑपरेट नहीं कर सकती क्यों? उसको आत्मा नहीं है तो समझ नहीं है, तो बुद्धी नहीं है तो सत्या सत्य का विवेक नहीं है ये उनकी माननेता तो नियाय व्यवस्था में, कानून व्यवस्था में, सिक्षा व्यवस्था में, पारिवारिक व्यवस्था में इस्त्री हमेशा वहां नीचे नीचे और नीचे रही और इस्त्रियों पर इतने अत्याचार हुए हैं जिसकी आप सुने कहानी तो आपकी आँखों से खून के आँसु निकला इंग्लेंड में धाई हजार साल इस्त्रियों के लिए एक परंपरा बनी ही वो परंपरा क्या है कि अगर किसी इस्त्री को पुरुष ने छोड़ दिया तो वो किसी काम की नहीं है अब उसको क्या करो लाटियों से पीट के या तो मार डालो या उसका मरडर करो नहीं तो वो विच हो जाएगी विच समझते दायन डबलू आई टी सीच विच माने डायन नहीं तो वो डायन बनेगी और समाज को खराब करेगी तो जिस इस्तरी को पुरुष ने छोड़ दिया या तो पत्मी के रूप में या रखेल के रूप में जिसको कैप्ट कहते हैं या कॉल गर्ल के रूप में या वैशियाओं के रूप में उन सब इस्तरीों को जला कर मार डाला आप सोच सकते हैं एक दो नहीं लाखों को और यूरोप की हिस्तिहास की किताबें भरी पड़ी हैं कितने इस्त्रियों को किस देश ने जलाया किस साल में इंगलेंड में कितनी जलाई गई स्कॉटलेंड में कितनी जलाई गई नियू साउथ वेल्स में कितनी जलाई गई फ्रांस में कितनी जली, बेल्जियम में कितनी, जर्मनी में कितनी फिर इन सब इस्त्रियों ने एकठा होके एक अवियान शुरू किया और उसका नाम है वीमेंस लिव वीमेंस लिबरलाइजेशन, इस्त्री मुप्ति फ्रांस में एक बहुत बड़ी लेखिका हुई उसका नाम था सिमोन दबोवा बहुत बड़ी लेखिका है फिलोसफर है फ्रांस का एक बहुत बड़ा फिलोसफर था जियांपाल सात्र जो रूसों के समक्ष माना जाता है तो जियांपाल सात्र की शिश्या थी सिमोंदा बोवा उसने एक अभियान शुरू किया फ्रांस से जो धीरे धीरे सब यूरोप के देशों में फैला कि इस्त्रियों को अधिकार दो बेंक एकाउंट खुलने का अधिकार दो संपत्ती का अधिकार दो आपको सुनकर आश्यर होगा कि जो देश अपनों को पारलिमेंटरी डेमोक्रेसी का जनक कहते हैं न उन देशों में 1400 साल इस्त्रियों को वोट देने का अधिकार नहीं था क्योंकि उसमें आत्मा नहीं है वो सत्या सत्य को समस्ती नहीं 1400 साल वोट नहीं देने दिया हूँ तो सिमोन दबोयार ने कहा कि इनको वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए संपत्ती का अधिकार मिलना चाहिए इनको बराबरी मिलने चाहिए पुरुष के बराबर इनको माना जाना चाहिए और ये आंदोलन वर्षों वर्षों चला जिसमें काफी इस्तरियां मारी गई उनको पीटा गया अत्याचार हुए अंत में जाकर थोड़ा सखल हुआ जब कुछ देशों ने इस्तरियों को वोट अधिकार दिया कुछ देशों ने बेंक एकाउंट खोलने का अधिकार दिया कुछ देशों ने उनको आगे आगे पुरुष के बराबर माना अदालत ने उनको स्वीकार किया कि हाँ ये भी गवाही दे सकती है वरना तो और थोड़े दिन तक कुछ देशों में पता है क्या चला अदालते क्या करती थी एक पुरुष की गवाही तीन इस्त्री के बराबर हाँ एक पुरुष की गवाही तीन इस्त्री के बराबर और जो पुरुष ये कह दे कि ये इस्त्री बगचलन है तो उस इस्त्री की कोई गवाही स्विकार ने ऐसी इस्त्ति तो परिणाम क्या हुए इन देशों ने पिछले 50 साल में कानून बनाए कानून बनाकर इस्त्रियों की इस्त्ति को सुधारने की कोशिश की और वो सुधरते सुधरते थोड़ी बहुत आई है लेकिन अभी भी पूरी नहीं आई है आपको मालूम है अमेरिका में इस्त्री राष्ट्रुपती नहीं हो सकती आपको मालूम है यह बन आज भी नहीं हो सकती 21 वी शतावदी में अमेरिका जा रहा है वहां कोई इस्त्री राष्ट्रुपती नहीं हो सकती और अमेरिका का पिछले 200 साल का इतिहास उठा लीजे एक भी इस्तरी राश्रुपती नहीं हुई आगे भी नहीं होगी अमेरिका में कितना ही लंपट पुरुष हो राश्रुपती हो सकता लंपटों का सरदार चेंपियन ओफ एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर्स गुंडा, बदमा, शोर, उचक्का, बेइमा, लुच्चा, लफंगा कोई भी प्रेजिडेंट हो सकता है लेकिन एक सद गुणी इस्तरी राश्रुपती नहीं हो सकती ये है असलियत यूरोप और अमेरिका अब हमारे हैं क्या हुआ कि उनके यहां तो ये समस्या थी हमने उसको नकल किया और नकल करके क्या कर दिया हिंदुस्तान में भी इस्तरी मुक्ती आंदोलन शुरू हुआ हाँ, और जोरदार और वो इस्तरी मुक्ती आंदोलन के कुछ नेता है इस देश में जिनसे मैं मिल चुका हूँ मैं उनसे पूछता हूँ इस्त्री मुक्ती क्या है सिगरेट पीना इस्त्री मुक्ती जैसे पुरुष की पहना हम भी पिएंगे इस्त्री मुक्ती शराब पीना इस्त्री मुक्ती पुरुष के साथ बैठ कर शराब पीना इस्त्री मुक्ती पुरुष के साथ बैठ कर सिगरेट पीना इस्त्री मुक्ती पुरुष जैसे कपड़े पहनता है वैसे पहनना इस्त्री मुक्ती पुरुष जैसे बाल रखता है वैसे बाल कटवाना इस्त्री मुक्ती हमने ये तमाशा शुरू कर दिया इस देश बिना सोचे, बिना समझे, मूर्खों के मूर्ख, कूड मगज हम इस्तरी मुक्ति में लगे हुए हैं उनको शराब पिला रहे, सिगरेट पहना रहे, जीन्स पहना रहे टॉपलेस शर्ट पहना रहे और अब तो इतनी बुरी हालत हो गई है, कुछ बिश्रु विद्याले इस देश में ऐसे हैं, जिन्होंने इस्तरी मुक्ति के नाम पर आंदोलन चलाया है, ब्रा नहीं पहनना, क्योंकि इस्तरी मुक्ति जैसे पुरुष रहता है न, ऐसे रहना इस्तरी मुक्ति, मूर्खों के मूर्ख, बिना सोचे, बिना समझे, ये करे और बहुत संस्थाई इस देश में बनी है, इस्तरी मुक्ति आंदोलन चलाने के वहां इस्तरी मुक्ति क्यों है, यहां क्या है, आप जब बताओ भारत में ऐसा कौन सा राजा हुआ जिसने किसी इस्तुरी को समाज में वोट डालने का अधिकार रोग दिया कौन सा ऐसा राजा हुआ जिसने इस्तुरी को संपत्ति का अधिकार रोग दिया कौन सा ऐसा राजा हुआ जिसने इस्तुरी को परिवार में नीचे का दरजा दिलवाया कौन से ऐसे शास पढ़ते हैं ना हर जगे घुमा फिराकर एक बात आती है जिसका एक ही अर्थ है यत्र नार्यस्तु पूज्यंते रमंते तत्र देवता जहां इस्तरियों का इस्थान उचा होता है ना वहां देवता भी निवास करते हैं क्योंकि इस्तरियों में जो गुण हैं वो ईश्वरी ये माने जाते आपको मालूम है भारत में ये मुझे एक दिन पता चला अब तक मुझे नहीं मालूम थे एक दिन में दak신 भारत के केरल के एक créerल में गया है तूजा करने क्योंकि मैं उस गाउँ में व्याख्यान देने गया तो मन्दिर के बुजारी में ने का मास कीजिए आ आप अंदर नहीं जा सकते। वो गुजारी ने एक दिन पहले मेरा व्याख्यान सुना था। मेरे व्याख्यान में किसी ने परिचे दिया था। उस परिचे में ये कहा गया कि ये राजीव दिख्षित अभी वाहित है। माने इनकी पत्नी नहीं है। तो पंडित ने कहा आप अंदर नहीं जा सकते। मैंने पूछा क्यों आप सुनिये उस पंडित की बार। उसने कहा आप में पवित्रता नहीं है। मैंने पूछा वो क्यों कि आपकी धरम पत्नी नहीं है। मैंने पुझा ये धरम पत्नी का पवित्रता से क्या लेना देना है तो उन्होंने कहा कि पवित्रता मनुष्य में धरम पत्नी के आने के बाद ही आती है उसके पहले नहीं आती है उसके पहले उसमें लंपटता रहती है पवित्रता नहीं रहती है और वो परिवार में इस्त्रियों को लाते हैं शारिरिक आनंद की प्राप्ति के लिए तो वो जब शारिरिक आनंद की प्राप्ति के लिए इस्त्री को देखेंगे तो इस्त्री उनको कैसी दिखेगी भोग वस्तु जैसे और हम जब मोक्ष की प्राप्ति का उसको साधन बना तो हमको इस तरी कैसे दिखेगी, देगी के जैसे? इस देश में बहुत सारे पत्थी पत्निवों को मैंने पूछा है, कि जिंदगी के कुछ दो चार पांच मिनट को छोड़कर, आपको अपनी पत्थी कैसी दिखती, तो कहते हैं बेहन के जैसे, मा के जैसे, चाची के जैसे मौसी के जैसे ताई के जैसे यही दिखाई देते हैं यूरोप में कोई कलपना नहीं कर सकता कि इस तरी यह भी हो सकते हैं बहन के जैसे, मां के जैसे मौसी के जैसे, ताई के जैसे चाची के जैसे है नहीं, क्योंकि वहाँ तो भोग की वस्तु है, sex object है अब वो जो भोग की वस्तु है, sex object है तो वहाँ जितना भी commercialization हुआ या जितना भी business फैला है उसने इस्त्री को sex object के रूप में ही इस्तेमाल किया जैसे आप किसी भी विदेशी company का विग्यापन अगर देखो तो हर विग्यापन में इस्त्री शरीर का वो बरपूर इस्तेमाल करेंगे भले विग्यापन blade का हो, लेकिन चहरा इस्त्री का दिखाएं blade आप जानते है, shaving blade तो shaving blade तो पुर्शों के इस्तेमाल करने की चीज़ है उसमें इस्त्री का चहरा क्यों? क्योंकि आपकी sensuality को hit करना आपके lower instinct को hit करना यूरोप की जितनी भी company कपड़े बनाते हैं न शूटिंग शर्टिंग्स के वो सम महिलाओं के शरीर पर डाल डाल के उनका विग्यापन कराते है पुर्शों के इस्तेमाल आने वाला अंडर्वी और बनियान इस्त्री शरीर पर पहना कर बेचा जाता है और वहां के जितने भी अखवार हैं, जितनी भी पत्रिकाएं हैं अगर आप उनको ठीक से पढ़ लें, तो वहां के अखवार एक दिन का एक किलो का होता है इतना बजन का होता है, डाई तीन सो पन्ने उस अखवार में हो सकते हैं तीन चौथाई हिस्सा उस अखवार का भरा रहता है वैश्याओं के विग्यापन से बाई, आप लोग यार जरावी समस्ते में, बाहर चले जाओ ना बात करने के इतने शान्ती से सब लोग सुन रहे हैं और आप कचर-कचर कर रहे हैं कोई भी विग्यापन अखवार का उठा के देखो, यूरोप और अमेरिका में मेगजीन उठा कर देखो, पढ़ो उसको आप 101% विग्यापन महिलाओं के, वैशियाओं के, मेरा फिगर इतना है, ब्रेस्ट इतना है, लोवर पार्ट इतना है, आप आईए, फोन पर संपर्क करिए, यूरोप के अखवार हों या अमेरिका के, और उनकी हेडलाइन्स भी अखवारों की कुछ इसी तरह की होती है, डाइ पार्ट इना मर गई, तो हेडलाइन भी मर गई, इस तरह की हिस्त देए, अकवार हो, मेगजीन हो, पत्रिकाएं हो, भरी पड़ी हैं, फिर वहां के जो टेलिवीजन चैनल है, वो जो सीरियल्स बनाते हैं, वो भी इस तरह को सेक्स अबजेक्ट के रूप में ही रखके काम क उनके अखवारों की नकल करने शुरू कर दी, तो इस देश में भी सीरियल्स बनने लगे, सास भी कभी बहू थी, गरगर की कहानी, तेरी मेरी कहानी, कहीं किसी रोज, पता नहीं क्या क्या नाम, एक ही थीम, एक्स्ट्रा मेरिटल अफियर्स, सभी सीरियल्स का एक ही थीम, हर सीरियल में किसी की पत्नी किसी के पत्नी के साथ भाग गई, किसी का पत्नी किसी दूसरी की पत्नी के साथ भाग गया, कोई पुरुष तीन स्त्रियों को फजाना चाहता है, कोई स्त्री दस पुरुषों को फजाना चाहती है, जो यूरोप और अमेरिका का कच्रा है, वो ह आपके घर में यही होने लगेगा ऐसे होने लगेगा क्यों होने लगेगा इसलिए होने लगेगा कि मैं बच्पन की एक कहानी याद है मुझे माता जी मंदर लेके जाती थी तो मैं कहता था रोज रोज एकी मंदर में आना और वो ही भगवान का दर्शन करना इसमें क्या रख लोगते इसलिए एक ही मंदर में जाना बार बार दर्शन करना बुरा नहीं है अब ये बात में कभी भूलता नहीं अब हमारे घरों में रोज रोज एक ही तरह के सीरियल का दर्शन हम करते हैं तो उनके भी गुण हम में आने लगेंगे तो तरक चल जाएगा एक्स्ट्रा मेर तूटेगा इस देश्ट, सब कुछ तूटेगा, यूरोप और अमेरिका में तो परिवार है नहीं, तो तूटने के लिए कुछ है नहीं, वो तो पहले से लिए तूटा हुआ है, यहाँ व्यवस्थित परिवार है, यह तूट गया तो सब तूट जाए, और हमारे यहाँ, आ असर विदेशी दरशन से है, यूरोपियन फिलोसफी से है, जो हर सड़क चलती इस तूट को सेक्स अबजेक्ट बारनता है, हमारी आँखों में आ गया है, और आँखों में आ गया है, तो उतर गया शरीर में, तो हमारे आज की पढ़ाई से निकले हुए जो लड़के-लड किया है न, यह ऐसे ही देखते हैं एक दूसरे को, मैंने किसी कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में रक्षा बंदन मनाए जाते नहीं देखा है, वेलेंटाइन डे सब जगे, अब यह रक्षा बंदन नहीं रहेगा और वेलेंटाइन डे सब जगे आ जाएगा, तो वो तो सेक उन बना लें, वो रुकेंगे नहीं, यूरोप में कभी भी आप किसी देश में जाएं, तो बहुत इंट्रेस्टिंग चीज दिखाई देती है, यूरोप में बड़े-बड़े ब्रॉथल्स हैं, ब्रॉथल्स माने वेश्यागर, तो उन ब्रॉथल्स में कुछ दिन पहले त Tapi एक तक्ती लगी होती ती अब वो तोड़के उन्होंने हटा दिये, तक्तिया लगी रहती थी, प्रांस में जाओ तो फ्रेंच में, जर्मनी में तो जर्मन में, बेन्गमार्क में जाओ तो डैनिश में, नीदरलेंड में जाओ तो डच भाशा में, उन तक्तियों पे खा रहता है सावधान कहीं आप अपनी बेटी के साथ ही संसर करने तो नहीं जा रहे हैं सावधान क्योंकि बेटी तो घर में है नहीं पैदा होते ही छोड़ दिया वो लावर इस घर में पली है बड़े होकर किसी ने खरीद लिया उसको वैश्या बना दिया अब आपको मालूम नहीं है कि आप जाएं तो आपकी बेटी से ही संसर करना ना पड़ जाए तो वहां लिखा रहता है तो फिर इसका व्यवस्था कैसे होती है तो वहां एक आज कल डॉक्टर बैठने लगे है जो ब्लड चेक करते आपका कि आपका ब्लड ग्रूप देख लो और जिसके साथ सोने जा रहे हो उसका ब्लड ग्रूप मैच कर लो कहीं ऐसा नहों कि वो आपकी ही बेटी आपकी ही बेहन इतना गिर चुका है इतना गिरा हुआ ये रोप जहां के पुरुष अपनी बेहनों से बेटियों से संसर्थ करने के लिए बेश्या घरों में जाते हो और वहां से कोई हम को ये बढ़ाने आए कि तुम नालाइ को हम महाने हमने कभी खोजने की कोशिश नहीं की यूरोप की असलियत क्या है हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो भारत छोड़कर यूरोप में बस गए अमेरिका में बस गए अब वो कभी उनकी बढ़ाई करते हैं यूरोप और अमेरिका की तो पता कैसे करते हैं वो कहते हो राजीव भाई कितना अच्छा है अमेरिका मैं पूछा क्या अच्छा है अरे यहां होटल है या दस हजार कमरे का होटल भारत में हो सकता है मैंने का भाई भारत में होटल की जरूरत नहीं है इसलिए नहीं होता हमको धरमशाला की जरूरत है तो हमारे हजारों धरमशालाई होती है एक एक शहर में सौसो हो सकती है उनको होटल की जरूरत है तो वो बनाते है तो आपको मालूम है होटल की हिस्ट्री क्या है ये जो बड़े होटल है यूरोप में दस हजार कमरे के, बीस हजार कमरे के, पच्चीस हजार कमरे के ये क्यों बनाए गए हैं दास्तविक का ये है मैंने आपसे का ना sex relations कहीं भी किसी के साथ जाओ कोई limitation नहीं है तो कहीं भी किसी के साथ जाओ और कोई limitation नहीं है और घर आपके पास नहीं है तो क्या करेंगे होटल में ही जाना पड़ेंगे यूरोप की 85% population के पास अपना घर नहीं है आपको एक नंगा सक्के बता रहा हूँ है यूरोप में 85% नागरिक अपना घर नहीं खरीद पाते जिंदगी बर बना नहीं पाते मात्र 5% प्रतिशत लोग है जिनके पास अपना घर होता है और 15% लोग ऐसे हैं जो किराई के घर में रह सकते हैं और जीवन के अंतिम दिनों में खरीद पाते हैं बाकी 85% के लिए तो सफना हैं वो किराई के घर में पैदा होते हैं किराई के घर में मर जाए और यूरोप की मैकसिवम पॉपुलेशन जो किराई के घर में रहती है वो सभी घर flats कहलाते है flat में आपको रहना है किराई के घर में रहना है तो मालिक जो है वो तो बंगलो में रहेगा और अपने किराईदार को flat में रखेगा तो मालिक की माननिता ये है कि किराईदार तो नहीं चाहे तो उसको उतना space नहीं मिलना चाहिए जो मुझे मिला है बंगलो में तो फ्लैट हमेशा छोटे बनाए जाते हैं बंगलो बड़े बनाए जाते हैं कोई भी फ्लैट में open space नहीं होता और बहुत छोटे एरिया में होता है अब मुश्किल यूरोप की क्या है कि फ्लैट छोटे हैं रहने वाले उसमें जादा है पर इस्क्वेर फिट एरिया में सबसे जादा रहने वाले लोग यूरोप में ही है अगर भारत का पर इस्क्वेर फिट एरिया आप निकाले ना एक इस्क्वेर फिट में भारत में इतने लोग रहते हैं तो लंदन में उससे दस बुना ज़ादा लोग रहते कारण समझते हैं यूरोप के पास horizontal expansion करने के लिए जमीन ही नहीं है इतने छोटे छोटे से देश हैं जितना हमारा एक जिला कोटा और भूंदी को इकठा कर दो तो फ्रांस के बराबर है हाँ और कोटा भूंदी बारा और जैपूर को इकठा कर दो तो जर्मनी के बराबर यूरोप में मैं कभी भी गया तो दो ढ़ाई घंटे की कार ड्राइब में देश की सीमा खतम हो जाती है दूसरे देश में गुज जाते हैं इससे जादा नहीं है मैकसिमम छे गंटे की कार ड्राइब में दो देश पार करके तीसरे में पहुँच जाते हैं और यहाँ छे गंटे में एक जिला पार नहीं होता तो मैं कहना यह चाहता हूँ कि पर स्क्वेर फिट एरिया में हमारे भारत में सबसे कम लोग है और पर स्क्वेर फिट एरिया में वहाँ सबसे जादा हैं तो एक फ्लेट में जादा लोग वहाँ रहते हैं अब उनको कुछ ऐसे संबंद रखने हैं जिनको आपकी भाशा में इलिसिट रिलेशन्शिप कहें अवैधानिक संबंद कहें तो उनको निभाने के लिए तो होटल ही चाहिए इसलिए वो होटल बनाते हैं और ददस हजार रूम के होटल इसलिए बनाते हैं कि हर फ्राइडे शाम छुट्टी होती है सेकरडे पूरा छुट्टी संडे पूरा छुट्टी तो तीन दिन वो होटलों में पड़े पड़े ही मजा मनाते हैं घर में कोई नहीं रहता ये है उनके होटल की हैसियत तो वो होटल बनाते हैं तो इसमें क्या बड़ी बात है कि वो दुस हुजार कमरे का होटल बना लिए वो मजबूरी है उनकी नहीं बनाएंगे तो समाज पागल हो जाएगा उनका सीजोफरेमिया से मर जाएंगे सब के सब इसलिए होटल बनाते हैं हमको जरूरत नहीं इसलिए हम तो धरमशाला बनाते हैं उनको जरूरत है तो होटल बनाते हैं तो हम जब उनके साथ अपना comparison करते हैं तो थोड़े ध्यान से करें कुछ इंदुस्तानी जो अमेरिका यूरोप में रहने लगे कहने लगे यार क्या बात है अमेरिका की सबक के उपर सबक सबक के उपर सबक सात मंजली सबक आठ मंजली सबक वो उनकी समस्या है क्योंकि जमीन पर सड़क बन नहीं सकती एक्समेंशन की गुण्याईश नहीं है तो एक के उपर एक बनानी पड़ती उन्होंने कोई वो बहुत बड़ा काम कर लिया है तीर मार लिया ऐसा नहीं है यूरोप की कई मुश्किले हैं उन मुश्किलों के लिए वो ये सब करते हैं उनसे कुछ छुटकारा मिले निप्तारा मिले इसलिए उनके याँ ये सब होता है हमारे याँ इस तरह की मुश्किले नहीं है इसलिए हमको ये करने की जरूरत भी पड़ती आप ध्यान दीजिए किसी भी सब्बिता में कोई भी चीज आती है तो जरूरत के हिसाब से आती हमें किसी चीज की जरूरत है हम वो करेंगे नहीं हैं छोड़ देंगे जैसे कोई लोग in comparison करते है यूरोप और अमेरिका वो कहते हैं यार उन्होंने जेट हवाईजाज बना लिया हम रहें तो बेल गाड़ी है अब बेल गाड़ी की जरूरत है इसलिए हम बेल गाड़ी रखते हैं उनको जेट हवाईजाज की जरूरत है इसलिए जेट हवाईजाज है पता है उनके या जेट हवाईजाज क्यों है उनकी फिलोसफी रहे उनकी फिलोसफी ये है कि जीवन एक बार ही मिलता है यूरोप की जो फिलोसफी है ना, उसमें पुनर जनम नहीं है कोई भी पुनर जनम नहीं और आप जानते हैं ना, भारतिय अपों को छोड़कर दुनिया के किसी भी दर्शन में पुनर जनम नहीं इसलाम में पुनर जनम नहीं है इसायत में पुनर जनम नहीं है कुरान, हदीश में पुनर जनम नहीं है बाइबल, ओल्ड टेस्टामेंट में पुनर जनम नहीं है पुनर जनम सिर्फ इस देश में है और एक बार नहीं बार बार, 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 बार उनके यहां एक ही बार है जनम तो वो बोलते क्या है वहां के फिलोसोफर कि जनम एक ही बार मिला है तो जितना मज़ा करना है यही करो अगली बार तो मिलेगा नहीं तो जल्दी जल्दी मज़ा करो तो हर चीज जल्दी जल्दी करो तो जेट हवाई जाज लाओ तो ये लाओ, स्पीड बढ़ते जाओ क्योंकि जनम एक ही है भारत में बार बार जनम हो मैंने एक बार एक किसान को पूछा कि आप तो बेल गाड़ी से चलते हैं बहुत देर लगती है तो उनका हाँ लगती है तो क्या मैंने का आपको देर लगती है तो माल देर में आपका पहुचता है बाजार में तो उनका तो क्या तो इससे पैसा कम आता है तो उसने का तो क्या तो मैंने का आपको मजा करने के लिए टीवी फ्रिस घर में नहीं आता क्योंकि पैसा कम है तो उससे क्या तो मैंने का उसमें बहुत मज़ा आता है टीवी देखो सिनेमा देखो तो उसने का मज़ा तो मुझे बेल गाड़ी में बैटली में भी आता है अब तो कहानी खतम सारी वो ये कहता है कि जब मैं बेल गाड़ी में चलता हूँ तो बेल के गले की जो घंटी है मुझे ऐसा लगता है कि भगवान करशन की बंसरी बजरये में सुनते हुए आराम से जाता हूँ और मुझे कुछ पढ़ी नहीं है जो करना है इस जनम में बच गया तो अगले जनम में उसका बच गया तो अगले जनम में बारवर्क में बैठेंगे उसके दोस्त सगे संबंदी रिष्टेदार नातेदार वो हो गए उसके सब मिनिस्टर और अंत में डाइनिंग टेबल से दूर रहेंगे उसके नौकर चाकर वो हो गई प्रजा ये है डेमोक्रेसी राजा है ना राजा वो सबसे प्रमुक है क्योंकि डाइनिंग टेबल का सेंट्रल पॉइंट हो है अब यूरोप में क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं वो डाइनिंग टेबल पर अपने बाप के साथ नहीं बैठ सकते आपको ये बात पचेगी हजम होगी कि कोई बेटा अपने बाप के साथ बैठ कर खाना नहीं खा सकता वो वहाँ का नियम है बाप खाना खाएगा अपने दोस्तों के साथ फिर बच जाएगा तो बेटे खाएंगे और अंत में बचेगा तो नौकर चाकर और सबसे अंत में उसकी पत्मी खाएगे ऐसी है उनकी व्यवस्ता बाप के साथ बच्चे खाना नहीं खाते कभी कभी साल में एक दो दिन ऐसे आते हैं जब बच्चों को अपने बाप के साथ बैठकर खाने का अधिकार है और वो दिन है क्रिस्मस उस दिल वो अपने बाप के साथ बैठके डाइनिंग टेबल पर खाना खा सकते हैं बाकी किसी दिन भी नहीं क्यों? क्योंकि बच्चे और माँ दोनों की हैसियत परिवार में नीची ही बच्चों को तो मैंने का लावरिष छोड़ना है और माँ तो माँ है नहीं बच्चे का पैदा होना या ना होना ये बाप की इक्षा पर निर्वर है यूरोप में माँ की कोई इक्षा नहीं उसको जनम मिलेगा नहीं मिलेगा बाप ते करेगा और यूरोप में धाई अजार साल ये बरंपरा रही है कि बच्चा पैदा होते ही बाप पहले उठाएगा जो माने उठा लिया तो उसको फेकना पड़ेगा कुट्थे खा जाए भेडिया खा जाए और मा बच्चे को दूट नहीं पिला सकती यूरोप में नरस दूट पिलाती मा नहीं पिला सकती तो नर्सों के दूट पर बच्चे पलते हैं इसलिए यूरोप में नर्सों की मांग सबसे ज़ादा है आप कभी-कभी अख़वार में सुनते ना इंगलेंड में भारती नर्सों की इतनी मांग है अमेरिका में इतनी मांग है क्यों? नर्सिंग करना है नर्सिंग माने बच्चों को दूप पिलाना माने पिलाई रहे नर्स पिलाई रहे ये उनकी माननिता है और इस माननिता से जब आगे बढ़ते हैं डाइनिंग टेबल पर पत्नी साथ नहीं रहती बच्चे साथ नहीं रहते और पती खाना खाता अपने दोस्तमित्रों के साथ तो ऐसी ही उनकी स्टेट है राज जी की विवस्ता और उसको वो डेमोक्रेसी कहते है ये डेमोक्रेसी वहाँ साथ आठ सो साल से चल रही है इसमें क्या होता है बाप ने जो बोल दिया वो कानून बाप ने जो बोल दिया वो नियम राजा ने जो बोल दिया वो कानून राजा ने जो बोल दिया वो नियम हमारे यह क्या होता है शास्त्रों ने बोला वो कानून शास्त्रों ने बोला वो नियम शास्त्र की मानना है माबाप की ने और शास्त्र के बाद हम किसी को मानते हैं तो गुरु गुरु ने जो बोला नियम गुरु ने बोला वो कानून उनक्या नहीं तो वहां क्या होता है राजा सब कुछ तै करता है प्रजा को तै करने का अधिकार नहीं राजा जो कुछ तै करेगा प्रजा पालन करेगी प्रजा उसमें हस्तक शेप नहीं करेगी ये उनकी माननिता है अब इस माननिता में कानून कैसे हैं नियम कैसे हैं व्यवस्ताइं कैसी हैं यूरोप में जितने बड़े-बड़े राजा हुए सबने अपने अपने कानून बनाए और उन में काफी जगडे हुए वो राजा बदलते थे कानून बदलता था राजा बदलता था कानून बदलता था राजा बदलता था कानून बदलता था अब हमने भी क्या किया यूरोप की नकल करके पार्लिमेंटरी डेमोकरिसी ले आया यहां भी क्या हो रहा है सरकार बदलती है कानून बदलते है सरकार बदलती है कानून बदलते है एक सरकार एक कानून बनाती है दूसरी कहती है यह बेकार है इसका बदल दो दूसरा लाओ हमारे यहां जो धर्म शास्त्रों के आधार पर सनातन सकती था जो कानून में माना जाता था वो सब हट गया अब CPC, IPC, RPC, CRPC सरकार बदलती रहे हम उसके हिसाब से चलते रहे और वहां सरकार कौन चलाता है? राजा राजा कहां से आएगा? जो वर्म परासे है उसका बाप राजा तो बेटा राजा बेटे का बेटा राजा बेटे का बेटा राजा अब भारत में क्या हो रहा है? अम्मा प्रदान मंत्री तो बेटा प्रदान मंत्री बेटा प्रदान मंत्री तो बेटे का बेटा प्रदान मंत्री विपो प्रदान मंत्री तो आगे प्रदान मंत्री हो रहा है कि नहीं? अब हम चिल लाते हैं कि भारत में भाई बती जाबा दिये तो आने ही वाला है क्यों कि यूरोप की नकल की हमने कानून वहां के कैसे एक छोटा सा मैं आपको किस्सा सुनाता हूं ये किस्सा है आज का नहीं अरिस्टोटल के जमाने का अरिस्टोटल का एक चेला था उसके खिलाफ एक मुकदमा आया मुकदमा आया चेले का नाम था डेमो इस्थनीज अरिस्टोटल का एक चेला एक शिश्य उसका नाम था डेमो इस्थनीज तो उसके खिलाफित मुकदमा आया राजा के दरवार में मुकदमा ये था कि उसने अपने पडोसी का धन और संपत्ति लूट लिया देमोस्थनीज ने देमोस्थनीज ताकतवर था उसका पडोसी कमजोर था कहानी है रोम की तो लूट लिया उसने अब लूट लिया तो राजा के सामने मुकदमा आया जो उसका परोसी था उसका नाम था एशुनियस तो राजा के सामने मुकदमा चल रहा है और डेमोस्थनीस कह रहा है कि मैंने एशुनियस का धन संपत्ति लूट लिया है और मैंने ठीक किया है तो एशुनियस को का गया भई तुम को क्या कहना है अपने बचाओं में तो एशुनियस कह रहा है मैं गरीब हूँ महराज मेरे पास धन पहले से ही बहुत कम है मेरे बच्चे भूख से पीले थे आप मेरा धन वापस दिलबा दो तो मेरा कुछ काम हो जाए तो डेमुस्थनिस क्या कहता है दरबार में वो कह रहा है कि मेरी कीमत डेमुस्थनिस कह रहा है मेरी कीमत एशुनियस से अधिक है क्योंकि मैं अरस्तू का चेला हूँ अरस्तू का शिश्य हूँ तो इसलिए मेरी कीमत अधिक है और मैं महान हूँ क्योंकि मेरे पास पैसा है ज्यान से सुनना मैं महान हूँ क्योंकि मेरे पास पैसा है और मैं ये कहने के लिए बात दी हूँ कि मेरा जनम एक अच्छे परिवार में पैदा हुआ है अच्छा परिवार माने मेरी माँ अपने बाप की पत्नी थी रखेल नहीं थी कैप्ट नहीं थी वो पत्ती थी उससे मेरा जनम हुआ है इसलिए मैं और भी जादा महान हूँ अब मैं महान हूँ मेरी सिक्षा भी अच्छी हुई है और मैंने कभी जिन्दगी में कोई श्रम कारे नहीं किया है इसलिए मैं महानता के चरम पर हूँ आपको एक छोटी घटना सुनाता हूँ प्लेटो कहता था कि जो हाथ से श्रम करते हैं वो सबसे घटिया लोग है और सबसे उचे लोग हो हैं जो कोई श्रम नहीं करते भारत में इसका उल्टा है भगवान करशन अर्जुन को समझा रहे है कि बिना महनत के जो खाता है वो पाप की कमाई है इसलिए महनत किये कुछ मत खाओ यूरोप में प्लेटो कहता है महनत करो ही मत बिना महनत के खाओ वो कहता है कि मैं अरस्तू का चेला हूँ अरस्तू प्लेटो का चेला था और प्लेटो कहता था कि श्रम मत करो मैंने आज तक कोई श्रम नहीं किया है इसलिए इस मुकदमे का फैसला मेरे पक्ष में होना चाहिए तर्क सुनो उसके और नियाय अधीश ने जो राजा था बेमोस्थनी इसके पक्ष में फैसला दे दिया और ऐसे एक दो नहीं मेरे पास एक हजार पांच सो मुकदमों के डाकुमेंट्स ये तो एक मैंने सुनाई अब राजा कहता है कि मैंने नियाय किया क्या किया एक महान व्यक्ति समरुद व्यक्ति पैसे से बढ़ा जिसने कभी श्रमकारी नहीं किया उसने अपने पडोसी की समपति को लूट लिया तो उसने ठीक किया क्योंकि वो महान है और मैंने उसके पक्ष में फैसला दिया तो अच्छा ही किया ये है नियाय और इस पर टिका हुआ है प्लैटो का सारा पुस्तक लॉज एल एडबलुएस उससे निकली है उनकी व्यवस्था जिसको क्रिमिनल प्रोसीजर कोर्ट सिविल प्रोसीजर कोर्ट और दूसरे प्रोसीजर कोर्ट कहते हैं वो सब की सब हमने बिना अकल लगाए ले लिया है अब कैसे नियाए मिले इस देश में आप देखो भारत में जहां CPC, CRPC, IPC चलता है न वहाँ पैसे वालों को ही नियाए मिलता है हमारे राश्रुपती अब्दुलकलाम ने चीफ जस्टिस को एक छिट्टी लिखी है कि क्या कारण है भारत की आजादी के 50 साल में गरीबों को ही फासी हो रही है किसी अमीर को फासी नहीं हुई जबकि उन्होंने क्राइम गरीबों से ज़्यादा किये तो चीफ जस्टिस के पास जवाब नहीं है डॉक्टर अब्दुलकलाम के इस पत्र का मेरे पास जवाब है क्योंकि हमने कानून और नियाए व्यवस्था अंग्रेजों से लिए है उन से नकल की है तो उनके या नियाए तो पैसे वाले को ही मिलता है ताकतवर को ही मिलता है गरीब को नियाए लेने का अधिकार ही नहीं है क्योंकि उसमें आत्मा नहीं तो ऐसी पूरी व्यवस्था उनकी उसकी हम नकल करके अपने देश में सोचें कि सुख शान्ती आएगी मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई शुख सान्ती आएगी तो आप बोलेंगे क्या करना चाहिए अब मैं अपने व्याक्यान कांत करने जा रहा हूँ मुझे ये लगता है कि भारत में दोई काम करने के लिए अब हमारे पास इस्थान है या तो हम यूरोप की ये जो माननिताएं हैं न उनके हिसाब से अपने को बदल ले या हमारे देश की अपनी माननिताओं के हिसाब से अपनी व्यवस्थाओं को बदल ले हमने ये जो पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसी यूरोप की नकल करके लाई है उसका अंतिम परिणाम है संसद में मा वहन की गाली जो यूरोप में बहुत सामान्य हैं सभी संसदों तो अगर हम इसी पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसी को चलाना चाहते हैं तो जो द्रश्य आपने देखा थोड़े दिन बाद से भी भीवत्स देखने को मिलेगा तो आप तेह कर लीजे कि यही चलाना है तो अपने को यूरोप के हिसाब से बदल लीजे और ये मान लीजे कि नियाए पैसे वाले को ही मिलेगा अन्याए हर गरीब को जहलना ही पड़ेगा सुख सुविदाए पैसे वालों को ही मिलेगी गरीबों को तो दुख और दुख में से ही निकलना पड़ेगा तो ये मान लीजे और अगर ये मान लिया तो सारा किस्सा खतम कुछ करने की जरूरत ही नहीं जब हमने मान लिया कि गरीब तो गरीब रहेंगे दुखी रहेंगे पिलित रहेंगे नियाय मिलेगा नहीं व्यवस्था में उनका कोई इस्थान होगा नहीं तो बहुत शांती है मन में कुछ करना ही नहीं और जो आप ये मानें कि भारती है विवस्था कि अन्कूल चलाना हो तो भारत में तो पता क्या है भारत में ये है कि आत्मा सभी में है वो मनुश्य हो या मनुश्य तर चीती में भी आत्मा है मक्षी में भी आत्मा है मनुश्य में भी है استری में भी है पुरुष में भी है और हमारी माननिता है आत्मा सब की समान है किसी की बड़ी और छोटी नहीं है जब आत्मा सब की समान है और सब में आत्मा है तो हमें हमारी व्यवस्था इस हिसाब से बनानी पड़ेगी जिसमें हर आत्मा को सम्मान मिले और नियाई मिले उनके यहां आत्मा ही नहीं है इस्त्री में मजदूरों में आत्मा नहीं है तो उनकी व्यवस्था उनके हिसाब से वो बनाएंगे वो अपनी व्यवस्था बनाएं चलाएं उसमें खुश रहें हमें उनमें कोई आपती नहीं है तकलीफ की बात यह है कि उनकी व्यवस्थाओं को हम अपने या लाएं और नकल करके उसको अपने देश में चलाएं और फिर ये कलपना करें कि इससे भारत सुखी हो जाएगा समरुद्शाली हो जाएगा ये अपने को धोखा देना है और 60 साल से यही हो रहा है जो भी सरकार आती है अंग्रेज और यूरोप की व्यवस्थाओं में ही देश को सुधारने की कोशुश करती है अंत में क्या होता है कुछ सुधारता नहीं है 60 साल में इतनी राजनेतिक पार्टियां आई देश वहीं का वहीं है क्योंकि व्यवस्था बदली नहीं है तो अब हमें दोई चीज़ें करनी है या तो हमारी व्यवस्था जो अंग्रेजों की बनाई हुई और दी गई है अंग्रेजों के बनाई हुए कानून अंग्रेजों के बनाए हुए नियम आज भी इस देश में चल रहे हैं। आप जानते हैं अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाने के लिए 35,735 कानून बनाए वो सब के सब चल रहे हैं। छोटे-छोटे नियम भी चल रहे हैं। जैसे संढ़े की छुटी यूरोप में होती है क्योंकि चर्च जाना है हम क्यों करें। हमारे लिए संढ़े तो, मंडे तो, त्यस्ड़े तो सब बरावर है। यूरोप में रविवार महत्तुपूर है क्योंकि वो इसाइओत को मानते हैं। अरब देशों में शुक्रवार महत तुपूर है क्योंकि वो इसलाम को मानते है यहूदियों में शनिवार महत तुपूर है क्योंकि वो जुडाइजम को मानते है हमारे लिए रविवार, सुमबार, सनिवार सब एक जैसे है क्योंकि हम सब को मानते है हमारे यहां सोमबार किसी का दिन है मंगल किसी का बुद्ध किसी का वरस्पत किसी की शुक्र किसी का शुनिवार उनके यहां तो यह है अब हम उनकी नकल करके चलें कैसे चलेगा रविवार की शुक्री तो बंद होनी चाहिए इस देश क्यों चलने चाहिए फिर उनके यहां सूरे नहीं निकलता तो दफ्तरों में काम देर से शुरू होता था तो उन्होंने दस ग्यारे वजे का समय तए किया आफिस जाने का हम क्यों करें दस ग्यारे वजे आफिस की शुरूआ हमारे यहां तो सूरज सवेरे सारे चार बजे निकलाता है और भ्रम्व महूर्थ में किया हुआ काम सबसे अच्छा माना जाता है तो हमारे ओफिस तो सवेरे चलने चाहिए सूरे के साथ किसान जाता है खेट पे काम करने सूरे के साथ जो 70 करोर किसान सूरे के साथ काम कर सकते हैं तो 10 बारे करोर सरकारी करमचारी क्यों नहीं कर सकते उनको 11 बजे आफिस क्यों मिलना चाहिए जाने के लिए और 11 बजे आफिस पहुचते हैं जब आदा दिन बीट चुका होता है और आधी शक्ति खतम हो चुकी होती है काम करने के हमारे यहां बजट आता है फरवरी के अंतिम सब्ताह में 27-28 तारीप को क्यों ये तो यूरोप की माननिता है कि उनका नया वर्ष 1 अपरेल से शुरू होता है जिस दिन वो अपरेल फूल मनाते है क्योंकि लोगों को मूर्ख बनाना है बजट के माध्यम से हम भी वो ये दिन से अपना बजट चला है हमारा तो नया साल दिवाली से शुरू हो जाता है तो हमारा बजट तो दिवाली को आना चाहिए हम उनकी मानिताओं में फसे है जन्वरी, फर्वरी, मार्च, अपरेल जिनका मतलब हमें नहीं मालूँ है जन्वरी का मतलब को भी बता सकता है क्या मतलब है अगेन पूस, महा, फागुन, चैत्र, बैसाग, जेव, टटटराल का मतलब नहीं बता सकता हूँ जन्वरी का मुझे नहीं मालो है हम क्यों जन्वरी फर्वरी चला रहे हैं और ऐसे मूर्ख लोग हैं अक्टूबर ये जो अक्टूबर शब्द है न ग्रीक है ओक्ट से आए ओक्ट का मतलब होता है आठ अक्टूबर कौन सा महीना है दसवा तो ओक्ट आया आठ से महीना है दसवा क्या मूर्ख लोगता करता सेप्टेंबर आया सेप्ट से सेप्ट माने साथ सेप्टेंबर महीना कौन साए नौ और बोल रहा है साथ नवंबर नौन से आया नाइन महीना ग्या रहा है क्या मुर्खता कभी सोचे ही नहीं हमने हमारे अगेन, फागुन, चैत्र, वेशाग, जेस्ट, असाग सबका मतलब है, फिक्स है हजार साल पहले जो था आज मी वही है क्रश्मी के जमाने में जो था आज मी वही है राम के समय में जो था आज मी वही है इतना सनातन है उसको छोड़कर जनवरी फरवरी में फसे हुए और कुछ-कुछ तो ऐसी मुर्खताई हम कर रहे हैं Mother's Day मना रहा है Mother's Day रोज तो हमारे यही होता है यूरोप में पता है क्या होता है मैंने आपसे का ना मां बच्चे को दूढ नहीं पिलाती साल में एक ही दिन पिलाती है वो दिन Mother's Day बाकी दिन에서 दूढ पिलाती है तो इसलिए वो Mother's Day मनाते है हमारे यहां तो सब इसमें मां अपने बच्चों को रोज दूढ पिलाती है हर दिन तो Mother's Day Father's Day उस दिन होता है जब बच्चे अपने बाप के साथ डाइनिंग टेबल पर बैठके खाना काते है वो फादर्स डे है यहां तो हर दिन बाप बिना बेटे के खाना ही नहीं खा सकता वो कहगा गले से उतरता ही नहीं है बेटा तो चाहिए साथ में खाना काने है तो एब्री डे फादर्स डे एब्री डे मदर्स डे हम भज गए उनके चक्कर वेलेंटाइन डे जिसका मतलब ही हमें नहीं मानूँ तो मेरा आप से ये कहना है और कभी-कभी तो इतना मुझे दुख होता है कोई थोड़े अंग्रेजी पले लेके गरों में चला जाता हूँ जो बहुत पूरी अंग्रेजी नहीं जानते पूरी हिंदी भी नहीं जानते वो बहुत सप्यानाश करते अदकचरे लोग वो क्या केते हो रजीव दिक्षिद शीज माई मिसिस तो मैं पूछता हूँ रियली शीज यूर मिसिस क्योंकि प्लैटो ने मिसिस शब्द दिया है वहशियाओं के लिए रखेल को मिसिस कहते हैं आपने सुना है यूरोप में सो एंसो मिसिस, सो एंसो मिसिस मिसिस पांडे, मिसिस शर्मा, मिसिस ये मानि उसकी रखेल पांडे की रखेल, मिसिस पांडे सब शर्मा की रखेल मिसिस शर्मा हम अपनी धरम पत्नी को मिसिस बनाने में लग गए बिना सोचे समझे बिना अकल के शी इस माई मिसिस तब मैं पूछता हूं रियली तब हो थोड़े बौखला और धरम पत्नियों ने पत्ती को मिस्टर बना दिया मिस्टर मने उसका मुणी ताप और मिस्टो बहुत ही खराब शब मिस्ट मने एक ऐसी वहष्या जो कई पुरुषों के साथ सो आ मिस्स्ट तो किसी एककी ही रहती है मिस्टो किसी की भी होती है हमने अपनी बेटियों के नाम के आगे बड़े गर्व से मिस आकृती मिस फलाना मिस धिमा का लगा दे पहले शब्दों को जाने फुरुन का उप्योग मम्मी शब्द है यूरोप में मम्मी माने डैड बॉडी मरा हुआ शरी अमने बच्चों को जिल्ला चिल्ला टे मम्मी बोल, मम्मी बोल सिखा दिया पपा जिसका कोई मतलब ही नहीं है अंग्रेजी पापा शब्द का कोई अर्थ नहीं है मम्मी का तो हैवी डैड बोडी, पापा का तो वो भी नहीं है बुलबा रहे हैं पापा, पापा, पापा और अंकल अंटी तो बहुत ही खतरला अंकल पता है क्या होते हैं? जैसे कोई बाप है उसके भाई है जो उसके बाप की दूसरी रखेलों से पैदा हुए है, वो सब अंकल है और अंटी उसका फीमेल पार्ट है हम किसी को भी अंकल और अंटी बोल देते हैं बिना सोचे समझ और सामने वाला सुईकार भी कर लेता उसको मालूम नहीं है कितनी बड़ी गाली दे रहा है पहले अंग्रेजी और अंग्रेजियत और सब्मिता के बारे में पूरा जाने, फिर समझ बूझ कर उपयोग करें तो अच्छा है कभी कभी मुझे इतना खराब लगता है किसी के घर में जाता हूँ पिताजी का नाम रामदयाल, माताजी गाहित्री देवी बेटे का नाम टिंकू दबलू, बबलू पूछो क्या नाम है? मतलब क्या है टिंकू का? तिंकू का अर्थ होता है आवारा लड़का जो बाप की न सुने मा की न सुने वो है तिंकू और जाड़ातर बच्चे वहाँ तिंकू ही होते हैं यूरोप में हमारा बिचारा सीधा साधा आग्याकारी उसको तिंकू तिंकू बोल बोल के उसका कच्छणा निकाए तो मेरी आपको हाद जोड़कर विंती है कि भाशा के इस्तर पर भूशा के इस्तर पर बोजन के इस्तर पर बजन के इस्तर पर और बेशच के इस्तर पर ये यूरोप की नकल मत करिये और अगर करनी ही है तो पूरी करिए अधूरी मत करिए या तो पूरे यूरोपिय हो जाईए अंग्रेज हो जाईए और नहीं तो भारतिय हो जाईए बीच में मत रहे खिचुणी की तरह से त्रिशंकू मत बने उन्होंने अपनी भूशा बनाई है पैंट है, शर्ट है, कोट है क्योंकि उनका बाता है, वरन थंडा है मैंने आपको बोला ना बहुत थंडा बाता है इसलिए उनको पैंट चाहिए, शर्ट चाहिए शर्ट के उपर टाई चाहिए टाई के उपर कोट चाहिए कोट के उपर ओवर कोट चाहिए क्योंकि ठंड बहुत है हमको नहीं चाहिए ये सब अब हम भरी जून की गर्मी में 50 degree centigrade में टाई कोट लगा के घूमें और घोडे पर चड़कर शादी करवाने जाए तो हमसे बड़ा सुपर इडियट कौन और शादी जिस पत्नी से करें वो साड़ी में और हम 3P सूट और टाई में हमारे यहां बोलते हैं पत्नी दो पईये हैं ग्रहस्ती की गाड़ी के एक पईया ट्रेक्टर दूसरा साइकिल कैसे चलेगी ग्रहस्ती या तो पत्नी को भी बोलो कि स्कर्ट में आए तो आपका 3P सूट और टाई जमेगा क्योंकि यूरोप में पत्नी स्कर्ट पहनती है तो पत्नी 3P सूट और टाई पहनता है यहां अगर पत्नी साड़ी पहन रही है तो आपको तो दोती कुरता वो ही ठीक है और आप बोलेंगे जी दोती में क्या है दोती दुनिया का ऐसा वस्त्र है जो बिना सिला हुआ है और बिना सिले हुए वस्त्र में आप चाहें वो डिजाइन बना सकते हिंदुस्तान में धोती से एक हजार से जादा डिजाइन बन सकती है और आप भारत के किसी भी इलाके में चले जाएए धोती पहने हुए महिलाओं को देखकर बता सकते हैं कि ये किस राज्जी की बंगाल की महिला की धोती आसाम की महिला की धोती महराश्र की महिला की धोती आंद्रा की महिला की धोती सब राज्जियों की महिला एक हाली धोती ही पहन के खड़ी हो तो मैं बता दूँगा ये किस राज़ की है और वो सक्त निकलेगा पेंट पहने हुए किसी आदमी को पहँचानना मुश्किल है ये किस राज़ का क्योंकि भारत में कोई राज़ नहीं है जहां से पेंट निकली हो वो तो यूरोप से आई है इसकर्ट पहने हुए कोई महिला का पता नहीं दोती इसलिए हम पहनते हैं कि उससे डिजाइन जैसी चाहें वैसी बनाएं पगड़ी इसलिए पहनते हैं कि जैसी चाहें डिजाइन बनाएं दोती और पगड़ी में बहुत बड़ा सौंदर इबोध है पगड़ी देखकर आप पहचान सकते हैं कि ये आदमी किस इलाके का है मारवाड़ी है कि मेवाड़ी हाड़ोती का है कि कहां का पगड़ी देखके दोती देखके क्योंकि दोनों ही बिना सिले हुए है भारत में बिना सिले हुए वस्त्र पहनने की बहुत बड़ी परंपरा है आप जानते हैं जितने बड़े धर्म यग्य होते हैं वहाँ आप बिना सिले वस्त्र पहनकर ही बैठ सकते हैं क्योंकि पमित्रता उसी में है ये सिले हुए वस्त्र तो यूरोप की नकल है तो मेरी आपसे बिंती है कि आप अपने जीवन में थोड़ा भारतिय बनिए कोशिश करिए आज हम नहीं हैं लेकिन कोशिश करें तो दो साल में हो जाएं पांस साल में हो जाएं जाड़ा कोशिश करें तो हमारी आगने वाली जनरेशन तो होई सकती है हम शायद नहीं भी हो पाए अगली जनरेशन को तो बनाई सकते हैं बस उनको ये समझ दीजिए कि भारत क्या है, यूरोप क्या है उनकी मालनिता क्या है उनकी परंपरा क्या है उनकी बेशबूशा क्या है, हमारी क्या है उनका भोजन क्या है? हमारा भोजन क्या है? वो पीजा बर्गर क्यों खाते हैं? क्योंकि और कुछ खाने को है नहीं यूरोप में तीन-चार ही अन्न पैदा होते हैं और उससे तीन-चार ही डिश बन सकती है इसलिए लेदे के उनके पास पीजा और बर्गर है भारत में 1,400 बस्तूओं का उत्पादन जमीन से होता है यहां अलग-अलग बिशिज हैं मैं जिस दिन पहदा हुआ और जिस दिन मरूंगा हर दिन नई दिश खा सकता हूँ इस देश में इतनी ताकत है वहां है ही नहीं और हम घरों में जो कुछ भी बनाते हैं वो हमारे स्वास्त और प्रकरती से जुड़ा हुआ है जितने भी अचार हिंदुस्तान में पढ़ते हैं बिना मैथी दाने के कोई अचार नहीं है क्योंकि मैथी की हर समय जरूरत है क्योंकि हम समसीतोशन जलवायू में रहते हैं और मैथी ही है जो समसीतोशन जलवायू में वाग पित कफ तीनों को संतुलित रख सकती है और कुछ नहीं इसलिए हर अचार में मैं थी हर लड़ू में मैं थी हर सबजी में मैं थी जहां लगे वही मैथी क्योंकि जरूरत है अब कोई बाहर से आए और हमसे कहे कि तुम तो पागलो मूर्खो ये हर चार मैथी डाल दिया हमारे जैसा देखो हम तो सौस खाते है क्योंकि सौस उनकी मजबूरी है इसके आगे वो बना ही नहीं सकते कुछ कच्चा माल एक टमाटर है और थोड़ी शुगर बना लेते हैं चौती कोई चीज है नहीं तीसरी कोई चीज है नहीं तो सौस ही बनेगा उससे और क्या बनेगा तो उनकी जो मजबूरियां है उनको अपनी विशेष्टा मत बनाईए और हमारी जो विशेष्टा हैं उनको कमजोरियां मत साबिद करें तब हम जाकर इस भारत को सुजलाम सुफलाम देख पाएंगे और ये साल कोई विशेष साल है भारत में वंदे मातरम गान का ये सौवा साल है भारत के स्वदेशी आंदोलन का ये सौमा साल है, आपको मालूम है सन 1906 में स्वदेशी आंदूलिन शुरू हुआ महराष्टो में लोकमान नितिलक ने उसकी नीव राख बाद में गांदी जी तो उसमें जुड़ गए नीव तो लोकमान नितिलक ने रखी थी पाँच नवंबर 1906 को पूरे शहर में लोकमान नितिलक ने विदेशी कपड़ों में आग लगाकर स्वदेशी आंदूलन शुरू किया और उस दिन ये बंदे मातरम पूरा गाया गया था तब से ये दोनों कहानी एक साथ जुड़ गई तो बंदे मातरम का सौवा वर्ष है स्वदेशी आंदूलन का सौवा वर्ष है तो इस सौवे वर्ष में कुछ तो करें अपने जीवन में थोड़े तो स्वदेशी बने भारतियता के नस्दीक चले तो आप बोलेंगे हम क्या कर सकते हैं इतना ही करिए कि जितना बने अपने जीवन में भारतियता लाइए तो कितने इस तरपर पांच जादा नहीं कहता में आपके भोजन में संपून भारतियता लाइए मने पीजा, बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग, चाव मीन टॉफी, चॉकलेट, बिस्केट, पाव रोटी, डबल रोटी इनको थोड़ा बाहर करिए और अपने देश की चीज़ें अंदर लाइए हमको पीजा, बर्गर की ज़रूरत नहीं अपने पास इगली है, सामर है, रसम है, उत्तपम है, दोसा है पूरी है, कचोरी है, सबजी है, खीर है, पापड है खाकरा है, बीसियों किसम के खाकरे है, फाफडा है, पता नहीं क्या-क्या है हमको ये सब नहीं चीज़े, अपना भोजन और अपनी भूशा बन पड़े उतनी भारतिय भूशा, जितना संभव हो फिर थीसरा, अपना भजन, बने अपना गान, अपना संगी ये पॉप म्यूजिक, रॉप म्यूजिक, इसमें मत ठसिये, क्योंकि उसमें म्यूजिक जैसा कुछ है नहीं ना करण पुरिय है, ना शरीर के लिए अच्छा तो भारतिय संगीत, भारतिय भजन इसमें जाएं, आनंद भी मिलेगा, मोक्ष प्राप्ती भी होगी यहां तो सब कलाएं, मोक्ष प्राप्ती का सादन है फिर उसके बाद, भारतिय भजन के बाद, भारतिय भेशज, माने आउशदी जितनी बने, भारत की आउशदी खाईए अब तो आपको मानूँ मैं, यूरोप के बड़े-बड़े डॉक्टर कह रहे हैं एलोपेथी में कोई आउशदी नहीं है आप खाओ, सब जहर है ताकत आपकी है कि पचा लो, तो जिंदा नहीं, तो मर जो आपने देगा, आजकल अमेरिका का एक बहुत बड़ा डॉक्टर है डीन उर्निश, वो चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि एलोपेथी में कोई मेडिसिन नहीं है सब जहर है तुमारी ताकत कितनी है, जहर को पचाने की तुम तै कर लो और ये जो एलोपेथी के हम गुणगान गाते हैं आपको मालूम है, ये शुरू कैसे हुई है ये ज़्यादा पुरानी नहीं है तो एक बिन उनको बुखार आ गया तो एलोपेथी का जो जनत माना जाता है न वो एक हिपोक्रेट्स नाम का व्यक्ति अब हिपोक्रेट्स का मतलब क्या होता वो आप सब जहनते तो हिपोक्रेटिस करके एक व्यक्ति हुआ उसने एलोपेथी को जनम दिया ऐसा के तो वो क्या कहता था कि कोई भी बीमारी आये तो रक्त के प्रदूशन से आती है तो बीमारी जैसे ही आये तो गंदा खून शरीर में से निकालो तो वो जो ग्यॉर्ज बाशिंगटन का खून निकलना शुरू हुआ 24 घंटे में इतना खून निकल गया कि जॉर्ज बाशिंगटन मर गया यह है एलो पेथि जिसके पीछे आप आँख बंद करके अंधों की तरह से भाग रहें जरा रुकिए ठहरिए देखिए कि उसमें कितना वेग्यानिक सत्थे है और कितना उसमें बकवास है यूरोप की तो मजबूरी है कि वो एलोपैथी के अलावा कुछ करी नहीं सकते क्योंकि उनके पास कुछ आल्टरनेटी नहीं है तो उनको करने दीजिए आपके पास क्या कमी है बताइए ना आयुरुवेद इतना बड़ा शास्त्र है जिसके दो हिस्से है प्रिबेंटिव और क्यूरेटिव आपको तो जरूरती नहीं थी आयुरुवेद दुनिया में अकेला चिकितसा शास्त्र है जो ये कहता है कि बीमारी मत पढ़ो स्वस्त रहो मस्त रहो सर्वे भवन्तु सुखन है सर्वे संतु निराम है और उसके लिए उसने नियम बनाए छोटे छोटे नियम है आयुरुवेद में उनका पाले नाफ करो जैसे बोजन के एक गंडे बाद पानी पियो सबसे पहला नियो पानी गूट गूट बरके पियो एक साथ मत पियो ठंडा पानी कभी मत पियो सबेरे उठो तो सबसे पहले पानी पियो फिर उसके बाद खाना खाना है तो बैठके खाओ खड़े उके मत खाओ और रात्री में विश्राम करना है तो पूर्व की दिशामे सिर करके सो कभी मजबूरी हो तो दक्षुन की दिशामे सिर कर लो ऐसे दो हजार नियम है आई रूपे कोई भी पालन करे तो जिन्दगी वर स्वस्थ रहे मैंने इनमे से कुछ नियमों का पालन अपने जिन्दगी में किया है और पिछले अठारे साल से मैं किसी डॉक्टर के पास नहीं गया एक इंजेक्शन भी नहीं लगाया आदी गोली भी नहीं खाई हर साल एक लाग किलोमीटर का प्रवास करूं तो भी पीट में दर्द नहीं होता हर दस दिन पर मेरा खाना बदलता है अभी मैं राजस्तान में हूँ दस दिन बात करनाटक में रहूंगा करनाटक राजस्तान के खाने में बहुत अंतर है बस आयरुवेद के नियम का पालन करता हूं तो पेट में भी कोई तकलिफ ने ये मैं कर सकता हूं आप भी कर सकतें बस ध्यान देना है फिर आप कहेंगे जी हमको तो पतह ही नहीं है ये नियम कैसे हैं कहां लिखे हुए हैं आयरुवेद की एक पुस्तक आप सब पढ़िये जरूर उसका नाम है अश्टांग हिर्दे कई कई प्रकाशकों ने उसका नाम बदल दिया है अश्टांग संग रह कर दिया दोनों एकी हैं वो जरूर पढ़िये उसमें दो हजार से ज़्यादा सूत्रे हैं मैंने उसको सौ बार पढ़ रहे और मुझे लगता उससे अच्छी दुनिया में कोई पुस्तक है जो आपको स्वस्थतों रखती ही है मोक्ष जाने का रास्ता बता दे कि मोक्ष कैसे हो वो आप ले लो बजार में मिलती है अब कोई लोग कहते हैं इतनी मोटी पुस्तक है पेज बहुत हैं संस्कृत में हैं कटिन संस्कृत में कैसे पढ़ें तो आप ऐसा करो कि हमने उस पुस्तक को आधार बना के छोटी-छोटी कुछ पुस्तकें बनाएं सो पन्ने की पचास पन्ने की देवर सोपन्ने की वो नीचे आप जाएंगे तो नीचे रखी हुई है इस्टॉल के आप वो ले जाओ पाच्छे किताबें हैं चिकित्सा विश्यक पर वो सब अस्टांग हिरवे के आधार पर हैं उनको अगर आप पालन कर लो तो मैं बोलता हूं कि नब्बे प्रतिशत वीमारियों में आपको चिकित्सा की जरूरत नहीं पड़ेगे डॉक्तर की आवश्यक पर देटाओं दस प्रतिशत वीमारियों को छोड़ देता हूं क्योंकि वो आपकी गलती से नहीं दूसरे की गलती से आती हैं जैसे आप गाड़ी से जा रहे हैं एक्सिडेंट हो गया विसमें आपकी कोई मजबूरी नहीं हो गया तो अब वहाँ आपको थोड़ी सरजरी की जरूरत पड़ेगी तो दस परसेंट घटनाओं को छोड़कर नब्बे प्रतिशत वीबारियों में ना डॉक्टर की जरूरत है ना दवाओं की जरूरत है ना हॉस्पिटल की जरूरत है आप अपने घर में ही ये कर सकते हैं आयुरवेद की जरूर जरूरत है और आयुरवेद हमारे जीवन का शास्त्र है चिकित्सा का शास्त्र नहीं है जीवन का शास्त्र है जीवन कैसे जीना भारत में रहते हुए इस भूगोल खंड में जहां की जलवायू समसी तोश्ण है जहां चौज सोले तरह के क्लाइमेट जोन्स है ऐसे इस्थान पर कैसे जिन्दगी जीना ये आईरुवेब में है अगर आप चाहें तो अध्यन करिए संस्कृत में करें तो बहुत अच्छा सरल हिंदी में करना चाहें तो नीचे हमारे प्रकाशन की कितावें आप ले जाएए किसी भी पुस्तक पर हमारा कॉपी राइट नहीं सब को कॉपी करने कराएए क्योंकि हम भारतियता में मानते हैं जिसमें ग्यान किसी की संपत्ती नहीं सब के लिए मेरे लिए थोड़ी है मैंने कहीं से लिए आपको दिया आप किसी और को दे दो ग्यान को तो बाटने की परमपरा हम तो जितना ग्यान बाटें उतना बढ़ता है जितना दान दें उतना बढ़ता है यूरोप में तकलीफ है कि हर ग्यान को पेटेंट करके रखो दूसरे को छूने मत दो तो वो पुस्तके पढ़ सकते हैं ऐसी इन विश्यों पे छुट छुटी सीडी बनाई हैं वो सुन सकते हैं दूसरों को सुना सकते हैं थोड़ा इसका प्रचार करिये भारत और भारतियता का तो अगले दो-तीन वर्ष में शायद ये देश बदले आप नहीं बदलें तो आपकी पीड़ी जरूर बदल जाये जो आने वाली है तो शायद एक नया भारत हम देखें जो भारत हो भारतियता से युक्त हो जिसमें इंडिया ना हो और जिसमें अंग्रेजियत ना तो ऐसा भारत बने ये मेरी अभीष्ट मैं चाहता हूं कि ऐसा हो इसी के लिए ये सारा अभیयान है और इस अभियान को थोड़ी तेज गती देने के लिए बहुत जल्दी हम टीवी चैनल पर ये सब शुरू करने जा रहे हैं जितना मैंने आपको सुनाया आज ये मेरे कुल अध्यन का दो प्रतिशक इस विशेपर मैं 40 दिन कथा कह सकता हूँ रोज 3 गंटे यूरोप के बारे में और भारत के बारे लेकिन आपके पास इतना समय नहीं मेरे पास भी नहीं है तो हम जितना आज समझ पाए सुन पाए इसी पर चिंतन मनन करें और इसको थोड़ा आगे समझने की और कोशिश करते रहें अपने को समझ लें और उनको समझ लें तो क्या रखना है क्या छोड़ना है ये तै हो जाएगा और जिस दिन ये तै हो जाएगा उस दिन भारत भारत हो जाएगा ऐसी आप माने प्रार्थना इश्वर से मैं करता हूँ और आप सब को शुपकामना देता हूँ वंदे मातरम के शतापदी वर्ष में स्वदेशी आंदोलन के शतापदी वर्ष में ऐसा हम जरूर करें और ईश्वर हमको इसके लिए प्रेनना दे बहुत आभार बहुत धन्यवर सारे देश पक्त हमारे वीडियो को लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जय हिंद